जी सर, आरंभ हो गई रिकॉर्डिंग सर। तो विद्यार्थियों ने आपको भी गुरु पूर्णिमा की बधाइयाँ और शुभकामनाएं दी हैं सर। आप तक मैं पहुंचा दे रहा हूँ विद्यार्थियों की बधाई।
अच्छा अच्छा, बहुत बहुत सभी को, सभी को बहुत बहुत आशीर्वाद हमारी तरफ से। एक बहुत आशीर्वाद सभी को जो उन्होंने हमारे प्रति आशीर्वाद के लिए जो शुभकामनाएं शुभेच्छाएं व्यक्त की हैं। सभी विद्यार्थियों को मेरी ओर से बहुत बहुत हार्दिक आभार और मेरी प्रार्थना भगवान से कि वे लोग अपने जीवन में, अपने कैरियर में बहुत सफल हों, बहुत ही सक्षम और अच्छे इंसान बने। सबसे बड़ी बात कैरियर नहीं होती है, सबसे बड़ी बात एक अच्छा इंसान होती है। क्योंकि हमारी एक डॉक्टर अरुण प्रकाश अवस्थी जी हैं कोलकाता के, अब तो गुजर गए, उनकी दो लाइन है कि प्रश्न नहीं है इस धरती पर कितना कौन बड़ा है, प्रश्न नहीं है इस धरती पर कितना कौन बड़ा है, मगर प्रश्न है इस धरती पर कैसे कौन खड़ा है।
वाह।
तो सवाल ये है कि आप इस धरती पर खड़े कैसे होते हैं, आपके खड़े होने की जगह कहाँ पर है, आप कितने सीधे खड़े हुए हैं, आपके किनके साथ खड़े हुए हैं। तो हमेशा ये देखा जाता है कि बड़ा है कौन ये नहीं, कौन खड़ा कैसे है, कहाँ खड़ा है। तो गुरु का भी धर्म जो होता है संसार में वो यही होता है कि गुरु उसको गढ़ता है, गुरु शिष्य को गढ़ता है जो ये समर्थ हो सके वो इस दुनिया, इस दुनिया को जीतने के लिए, दुनिया में खड़े होने के लिए। गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताया। तो वो उस समय की परिस्थिति है कि जिसमें उस भक्ति काल में मोक्ष उनकी जीवन की साधना है, वो मोक्ष पाना चाहते हैं। लेकिन हम वर्तमान कालखंड में ये देखना चाहेंगे, ये हमें देखना चाहिए कि यहाँ सबसे पहली बात तो मैं दो मिनट आप लोगों का सभी का लूं कि गुरु का अर्थ कतई टीचर नहीं है, ये बात जान लीजिए। ये तो जो हमारी भारतवर्ष की एक परंपरा रही ना चमचागिरी करने की, <laughs> कि हम लोग बहुत अच्छे चापलूस समाज हैं, तो चापलूसी की वजह से हम लोग ये मानते हैं कि गुरु जो है वो टीचर है ना। गुरु कतई टीचर नहीं है, अध्यापक कतई भी गुरु नहीं है।
गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु, गुरु साक्षात महेश्वर, परमेश्वर की जो बात है, तो गुरु का जो शब्द है, गुरु आता है गु धातु से, गुरु यानी कि बड़ा। और मैं हमेशा इसमें एक चीज कहता हूं कि बड़ा वो होता है जो छोटे को बड़ा करता है। जो बड़ा है वो बड़ा नहीं, जो छोटे को बड़ा करता है वो गुरु होता है, वो बड़ा होता है। कैसे इसको समझिए। पहाड़ बहुत बड़ा है, पेड़ बहुत बड़ा है, आदमी नीचे खड़ा है, लेकिन वही आदमी जिसका कि कद सिर्फ छह फुट है, और वही आदमी, वही बालक जब उस पेड़ पर चढ़ जाता है तो उस बालक का कद उस पेड़ के कद का हो जाता है, यानी वो बालक साठ फुट ऊंची ऊंचाई पे पहुंच जाता है। वही आदमी जब पहाड़ पर पहुंच जाता है तो वो आठ हजार, नौ हजार, सात हजार जो भी उस पहाड़ की ऊंचाई है, उस पहाड़ की ऊंचाई पर पहुंच जाता है। यानी कि बड़ा वह जो बड़ा बनाए, इसीलिए गुरु वह जो गुरु बनाए, जो आपको बड़ा बनाए, आपको जो गढ़ दे। तो ये आ, मैं अपने समस्त गुरुओं को जिन्होंने मुझे गढ़ा है, मेरा निर्माण किया है, आप सबका निर्माण किया है, परम साक्षात परम ब्रह्म गुरु हैं, उन सभी को प्रणाम करता हूँ। गुरु महेंद्र गुरु आ, गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामना सभी को देता हूँ। और आज की हमारी जो कक्षा है वो भी भगवान की कृपा से देखिए क्या संयोग है कि आज गुरु पूर्णिमा के दिन और क्लास हमारी Hindi Aalochna पर है। तो आलोचना, आलोचना यानी गुरु से बड़ा आलोचक कोई नहीं होता, और गुरु भी वही सक्षम है जो आलोचक होता है, वही सफल है, वरना किसी को गुरु कहलाने का कोई हक नहीं है अगर आप आलोचक नहीं है। क्योंकि मानस में एक आता है कि सचिव वैद में मित्र गुरु प्रिय बोले भय आस, सचिव वैद गुरु मित्र अरु प्रिय बोले भय आस। जब रावण को विभीषण ने बहुत समझाया और विभीषण ने उनके लात मार के उनको भगा दिया, तो राज धर्म तन तीन तर होय बेग ही नाश। अगर सचिव, वैद्य, मित्र, गुरु अगर आपके भय से अगर प्रिय प्रिय बोलना शुरू कर दें तो ये जान लीजिए कि राज्य का, धर्म का और आपके पूरे जीवन का, तन का, तीनों का नाश निश्चित है। तो गुरु की महिमा अपरंपार, समस्त गुरुओं को प्रणाम। Hindi Aalochna की आज की हमारी कक्षा है। आलोचना अपने एक थोड़ा सा नकारात्मक भाव लाता है शब्द आलोचना। जैसे कि अगर आप सुने कि उसने उसकी आलोचना की तो आपको ये थोड़ा सा सुनने में ये लगेगा कि उसने उसकी बुराई की। अगर किसी ने कहा है कि उसने उसकी आलोचना की तो आप सामान्य भाव ये बना लेंगे अपने मन में कि उसने उसकी बुराई की। जबकि आलोचना शब्द में बुराई शब्द नहीं जुड़ा हुआ है कि नहीं हम आलोचना का अर्थ बुराई करना है या निंदा करना है। आलोचना निंदा का पर्याय नहीं है। आलोचना निंदा का पर्याय नहीं है कि किसी ने किसी की निंदा करनी है उसके लिए शब्द आलोचना नहीं है। तो मैं आप लोगों को आलोचना के विषय में बताऊं कि आज हमें पढ़ना है आलोचना के बारे में। तो आलोचना में Hindi Aalochna की जो आरंभिक स्थिति थी, जो आधुनिक काल से पहले जो हिंदी की आलोचना थी उसका क्या स्वरूप था, कौन-कौन हमारे समय के अच्छे आलोचक थे, और आधुनिक काल से पहले और आधुनिक काल में जो हिंदी, फिर इसमें भी हमने आलोचना को युगों में बांटा है। भारतेंदु युग बांटा, द्विवेदी युग बांटा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का युग बांटा, फिर शुक्ल जी के युग की आलोचना, फिर उसके बाद शुक्ल के बाद वाले युग में क्या हुआ कि स्वच्छंदतावादी लोग हावी हो गए, कुछ भी लिखने लगे, कुछ भी कहने लगे, प्रभाववादी और प्रभाव अभिव्यंजक आलोचना और आलोचना भी एक विधा के रूप में फिर विकसित होने लगी। फिर मनोवैज्ञानिक आलोचना होने लगी, किसी लेखक ने कुछ लिखा है, उस लेखक का जो स्वरूप है, उसकी जो मनोविज्ञान है, उसके आधार पर आलोचना लिखे जाने लगी। अंतश्चेतनावादी, सबकॉन्शियस ब्रेन, जिसे हम कहीं कहीं छठी इंद्रिय कहते हैं, उसके हिसाब से आलोचना होने लगी। ऐतिहासिक और सांस्कृतिक आलोचनाएं होने लगी। शास्त्रीय समीक्षाएं भी फिर लोग करने लगे किसी पुस्तक के ऊपर, किसी ग्रंथ के ऊपर। फिर, फिर आलोचनाओं में भी शोध होने लगा, अलग-अलग तरह से अन्वेषण होने लगे, अनुसंधान हुए, रिसर्च होने लगी, पीएचडी की किताब, पीएचडी के थीसिस लिखी जाने लगी, शोध पत्र लिखे जाने लगे। फिर अज्ञेय के दौर के बाद फिर प्रगतिवादी और मार्क्सवादी यो, युग आया। इसमें फिर प्रोग्रेसिव जिसको कहते हैं प्रोग्रेसिव यूज, फिर प्रगतिवादी लेखक संघ और ये सब बनने लगे। फिर आज़ादी मिली, आज़ादी के बाद में आलोचना ने भी अपने आप को आ, पुराने बंधनों से मुक्त किया, पुराने शास्त्रीय शैलियों से, परिभाषाओं से अपने आप को अलग किया। तो फिर इसके बाद हम देखेंगे कि आज हिंदी की आलोचना की क्या स्थिति है। तो इन चीज़ों को हम ग्यारह बज के बीस मिनट हुए हैं, बीस बाईस मिनट, और मैं चाहूँगा कि अगले एक घंटे आप मेरे साथ रहिएगा। आपके जो प्रश्न हों वो आप लिखते रहिएगा, मुझसे बीच में बाद में आप लोग बात कर लीजिएगा। तो हाँ अभिषेक सर शुरू करें गुरुजी?
जी सर, बिल्कुल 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 शुरू कर सकते हैं सर।
अच्छा
एक मतलब विनती है, एक मिनट के लिए रोकता हूँ। शुरू करें उससे पहले आ, मैं आपको थोड़ी सी देर भी हो गई है, चूंकि मैंने आपको बीच में हमारी बात हुई थी जिसमें हमारी फाउंडेशन डे स्थापना दिवस विश्वविद्यालय की होने वाली थी, तो उस समय विश्वविद्यालय के हमारी एक जो कहते हैं प्रोफाइल एक लॉन्च हुई थी, तो वो मैं आपको भेज नहीं सका, मैंने अभी डाउनलोड किया, अचानक से दिमाग में आया। मैं आपको सर थोड़ा सा दिखाता हूँ जो ऑनलाइन कक्षा चल रही है, आपकी तस्वीर जो भारत के जो अलग अलग विषय के संबंध में जो लोगों ने हम जो हमारी कक्षा ली थी, तो सबका एक कोलाज टाइप का एक फोटो बना था, तो वही मैं थोड़ा सा विद्यार्थियों और आपको तो एक बार दिखा देना चाहता हूँ। तो मैं जस्ट दस सेकेंड के लिए अपने स्क्रीन को शेयर कर रहा हूँ।
हाँ आराम से, आराम से, आराम से,
जी सर।
आराम से बता दिखाइए, हम भी देख लेंगे। अपने आप को भी देखना अच्छा होता है कभी कभी।
जी सर, मैं थोड़ा सा यहाँ पे विद्यार्थियों को पता नहीं पता चल रहा है कि मैं थोड़ा जूम करता हूँ।
<laughs> हाँ इसमें मेरा भी एक फोटो दिखाई दे रहा है।
हाँ हाँ सर, सर यहाँ ये
<laughs> जी जी जी, इसमें
जी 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 जी, ये ये अरुण होता सर है सर, आप इन्हें पहचानते हो?
हाँ अरुण होता सब जानता हूँ, कलकत्ता वाले।
जी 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 जी, ये तो हिंदी के दो में एक अरुण होता सर और एक आपकी तस्वीर हमारे प्रोफाइल में सर इस बार eminent resource person for virtual class में सर छपी है, तो वही सर मुझे आपको दिखानी थी, विद्यार्थियों को भी दिखानी थी।
अच्छा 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 अच्छा, बहुत बढ़िया। हम आभारी हैं आपके, हमारे गुरुदेव प्रोफेसर एम एल शर्मा जी के, कि आपने हमको ये राष्ट्रीय छवि का आदमी बना दिया है।
नहीं सर, ये सर आपका प्रेम है, स्नेह है।
<laughs> नहीं देखिए, संयोग का गुरु एक संयोग का भी नाम होता है, गुरु एक संयोग का भी नाम होता है, और संयोग ही व्यक्ति को कहाँ से कहाँ पहुंचाता है।
जी जी
मानस में एक और चौपाई आती है कि गगन चढ़े रज पवन प्रसंगा,
जी।
मिलहि नीच जल परहि कुसंगा।
तो अगर वही धूल एक ही धूल है, अगर वह धूल किसी हवा के साथ जुड़ जाए तो आसमान में पहुँच जाती है धूल।
जी जी।
और वही धूल अगर ज़मीन में पड़े हुए पानी में मिल जाए तो कीचड़ बन जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
धूल वही है, अंतर प्रसंग से है। तो उड़ीसा राज्य मुक्त विश्वविद्यालय और professor Abhishek Singh ji, professor M L Sharma ji हमारे वो गुरु हैं जिन्होंने हमको राष्ट्रीय ख्याति का <laughs> बनाया है।
<laughs> नहीं सर, ये सर आपका स्नेह प्रेम है। बाकी तो विद्यार्थी भी मेरी तरह एक कहूँ मैं शब्द यूज कर रहा हूँ फैन, तो आपके फैन है आपके संप्रेषण कौशल के।
<laughs>
हमेशा कोशिश रहती है कि आपके संप्रेषण कौशल का कुछ एक प्रतिशत भी सर ग्रहण कर सकूँ।
सब भगवान का है। चलिए, तो तो सबसे पहले हम आलोचना की बात करते हैं कि आलोचना आ, है क्या।
जी सर, आप आराम कर सकते हैं, धन्यवाद।
देखिए, आलोचना के लिए जैसे मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले आप ये समझिए कि निंदक नेरिय राखिए, आँगन कुटी छवाए, बिन साबुन पानी बिना निर्मल करें सुभाए। मैं इसका थोड़ा सा शाब्दिक अर्थ ले लेता हूँ। आलोचना से जो हम समझते हैं कि ये निंदा है, तो मैं इससे थोड़ा सा सहमत नहीं हूँ। आलोचना निंदा नहीं है और आलोचना समीक्षा भी नहीं है। अगर मैं इसको समीक्षा कहूँ तो आलोचना समीक्षा भी नहीं है। आलोचना अगर आप सही रूप में देखना चाहें कि आलोचना है क्या, तो प्रोफेसर विद्यानिवास मिश्र का एक निबंध है नीर क्षीर विवेक, नीर क्षीर। तो ये एक तरह से नीर क्षीर की क्रिया को अगर आप आलोचना कहना चाहें तो कह सकते हैं कि किसी रचना के विषय में, किसी बात के विषय में, किसी साहित्य के विषय में, किसी लेखन के विषय में आप उसके समस्त पक्षों पर एक समग्र दृष्टि रख रहे हैं। समग्र दृष्टि, जब आप समग्र दृष्टि रखते हैं तब आप उसके बहुत सारे पक्षों को जानते, बूझते, समझते हैं। तो आलोचना हमारी जो साहित्यिक कृतियाँ हैं उनके विषय में एक पाठक की दृष्टि से, एक आलोचक की दृष्टि से अपनी प्रस्तुति देती हैं, वो हमारी आलोचना है। तो गांधी जी के माफ करें, भारतेंदु के समय में बहुत सी गद्य विधाएँ प्रारंभ हो गई थी, जैसे कहानी है, उपन्यास है, नाटक है, निबंध है। तो आपको ये हम सब बता चुके हैं, निबंध और उपन्यास और कथा। तो आलोचना में क्या हुआ कि आलोचना में जब हम किसी रचना को समझते हैं कि ये रचना है क्या, ये रचना क्यों रची गई है, किसी ने इस रचना को क्यों लिखा है, इस क्यों साहित्य का सृजन किया है, तो जब उस आलोचना में यह पक्ष आता है कि हम साहित्यकार के उस मंतव्य तक पहुंचना चाहते हैं कि ये क्यों लिखा गया है। इसके लिए हमें क्या करना होता है, हमें उस व्यक्ति का, उस साहित्यकार का बहुत कुछ ऐसा समझना। बीच में थोड़ी सी कोई दिक्कत हुई है मेरे लैपटॉप में, अभी मैं आपको सुनाई दे रहा हूँ, दिखाई दे रहा हूँ सभी को?
जी सर, जी सर, आप सुनाई दिखाई दे रहे हैं।
हाँ, बीच में कुछ दिक्कत हुई है, अभी अगर सही आ रहा है तो अभी मैं अपनी बात जारी रखता हूँ।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल सर।
तो ये जो आलोचना के ऊपर जो बात हो रही है, उसमें यही कहना है कि आलोचना का अर्थ ये है कि हम उस रचनाकार को, उसकी मनःस्थिति को, उसके लेखन को हम समझ सकते हैं। और जब हम उस परिस्थिति को, उस लेखक को सुनते, समझते, देखते हुए पढ़ते हैं किसी रचना को, तो निश्चित रूप से हमें उसका मूल्यांकन करना आ जाता है। तो एक तरह से आप समझिए कि आलोचना का अर्थ है मूल्यांकन करना, और मूल्यांकन भी पक्षपातपूर्ण नहीं, भेदभावपूर्ण नहीं, सम्यक करना पड़ता है, सम्यक मूल्यांकन। सम्यक मूल्यांकन में उस प्रक्रिया में कैसा रस है, उसका विवेचना, उसका परीक्षण, उसका विश्लेषण, उसका सौष्ठव, उसकी भाषा, उसकी शैली, उसका कथानक, इन सब चीजों के ऊपर जब हम सम्यक बातचीत करते हैं तो ये कहलाती है आलोचना।
अब रचना का गुण दोष का विवेचना करेंगे, उसके अंतर्निहित सौंदर्य पर भी बात निश्चित होगी, न कि सिर्फ़ बाहरी सौंदर्य पर, उसके अंतर्निहित सौंदर्य पर। तो अंतर्निहित सौंदर्य में ये आता है कि उसमें रचनाकार ने लिखा क्या है, रचनाकार की मंशा क्या है, वो लिखना क्या चाहता है। तो इसीलिए आलोचना एक बहुत विशाल परिप्रेक्ष्य है, जिसमें कि सिर्फ़ यही शामिल नहीं होता कि हम उस व्यक्ति, उस रचना के या उस रचनाकार के बारे में ही कोई बात कर रहे हैं। सामान्य गुण दोष की चर्चा नहीं करते। सामान्य गुण दोष की चर्चा का अर्थ आलोचना नहीं है। इसमें इसी क्रम में बहुत सी फिर आलोचना की पद्धतियों का भी विकास हुआ, जैसे कि निर्णयात्मक आलोचना, जैसे कुछ लोगों ने निर्णय देना शुरू कर दिया, है फला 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 किताब बकवास, बिल्कुल निरर्थक है, कोई मत पढ़ना। लोगों ने ऐसे भी आलोचना करना शुरू कर दी। फिर कुछ लोगों ने तुलनात्मक आलोचना करना शुरू की, जैसे कृष्ण के ऊपर बहुत से लोगों ने लिखा, राम के ऊपर बहुत से लोगों ने लिखा। तो दो लोगों ने जिन्होंने राम के ऊपर लिखा है, एक किताब की दूसरी किताब से तुलना करते हुए आलोचना शुरू कर दी। और फिर ऐतिहासिक आलोचना, उसके इतिहास को लेकर आलोचना, फिर सैद्धांतिक, नहीं इस सिद्धांत पर, मार्क्सवाद पर, यथार्थवाद पर, अज्ञेयवाद पर, शुक्लवाद पर, ब्राह्मणवाद पर, दलितवाद पर, फिर उन वादों पर भी आलोचना शुरू हो गई। फिर व्यवहारिक आलोचना, नहीं नहीं नहीं, ये ये चीज जो इन्होंने लिखी है ना, ये समाज में संभव नहीं है, ये जो लिखा गया है ना, ये ठीक नहीं है, समाज के लिए ठीक नहीं है, ये व्यवहारिक नहीं है। जैसे किसी में एक फिल्म आई थी, आप लोगों ने देखी हो, कि उसमें उसने गोली मार दी। हर फिल्म में यही होता है कि <clears throat> जो नायक जो है वो गोली मार देता है, तो क्या नायक के पास ये अधिकार है कि वो किसी को गोली मार दे? तो ये जो कथानक होते हैं जिनमें कि नायक को ये अधिकार मिल जाता है कि वो अपराधी को गोली मार दे, तो ये भी आलोचना व्यवहारिक रूप में भी आलोचना होने लगी। तो इसी तरह से जो रचनाएँ होती हैं उनकी इन सभी आधारों पर आलोचना होती है। तो हमारी जो आज की जो आलोचना की स्थिति है, इससे पहले आलोचना का एक बहुत बड़ा इतिहास है, तो उसका विकास कैसे कैसे हुआ, मैं इस पर आपकी थोड़ी थोड़ी बिंदुवार आपका विचार आमंत्रित करता हूं कि इससे पहले हुआ क्या था। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये जो आज का जो कालखंड चल रहा है, इससे पहले पहले आलोचना किस रूप में थी। एक मिनट। तो इसमें एक चीज और ध्यान देने की है कि भक्ति काल में आलोचना नहीं हुई थी। अगर हम आलोचना के विकास की बात करेंगे ना, तो अगर हम भक्ति काल में जाएं तो उसमें आलोचना बहुत कम है। उसमें क्या है, क्योंकि आलोचना कम क्यों है? क्योंकि अधिकांश जो भक्ति काल के कवि हैं उन्होंने अपनी शिक्षा दीक्षा या उनका जो लालन पालन, उनका जो शैक्षणिक विकास, उनकी बुद्धि का, मस्तिष्क का, विचार का, संवेदना का, हृदय का हुआ, वो संस्कृत के ग्रंथ थे। और संस्कृत के ग्रंथ अधिकांशतः काव्य शास्त्र में थे। तो संस्कृत के ग्रंथों से जो प्रेरणा लेते हुए उनके मन में जो भाव विचार आए, तो भक्ति काल में अधिकांश साहित्य की रचना वो हुई जो संस्कृत से प्रेरणा पाकर हुई थी, और इसीलिए उसमें आदर्शात्मक व्यवस्थाएं ज्यादा हैं और उनके आधार पर काव्य सिद्धांतों की सृष्टि हुई। तो जब ये प्रक्रिया थोड़ी सी आगे बढ़ी, आलोचना का विकास उसके बाद हुआ। तो रीति काल में क्या हुआ कि रीति काल में जैसे केशव दास थे, चिंतामणि, मतीराम, कुलपति मिश्र, भिखारी दास, ये सब जो कवि हुए, ये जो साहित्यकार हुए, इन सब ने अपने अपने नायक नायिका भेद, शब्द शक्ति, रीति, अलंकार, छंद, रस, इन सबको लेके अनेक ग्रंथों की रचना की। और सबका अपना अपना एक अलग सौंदर्य है, अलग उनका एक सौष्ठव है, अलग उनका एक कथानक है। तो इस वजह से क्या हुआ कि लोग पाठक ज्यादा थे, आलोचक कम थे। भक्ति रचनाओं को पढ़ के भक्त ज्यादा पैदा हुए, आलोचक पैदा नहीं हुए उस समय में। क्यों? क्योंकि वो रचनाएं अधिकांश, जैसे अभी भी आप भक्ति काल के बहुत से, रीति काल के बहुत से पद आप सुना सकते हैं, बहुत से पद आपको, अगर आप लोगों ने हिंदी प्रारंभिक वर्षों में पढ़ी होंगी तो बहुत से पद आपको, पद, दोहे, सवित, सब, सवैया और सोरठा, ये सब आपको याद रह जाएंगे। तो गद्य का विकास नहीं हुआ था तब तक, इसलिए उस समय तक आलोचना नहीं थी। जो कुछ भी अगर प्रश्न पूछा जाता था तो पद्य में होता था, उत्तर होता था तो पद्य में होता था, है ना। देनदार कोई और है, भेजत है दिन रैन, ये ये प्रश्न पूछा, क्या प्रश्न था कि देनदार कोई लो, लोग हरम भर, लोग भरम हम पर करें तासों नीचे नैन। उससे पहले का प्रश्न था कि आप आ, काहे नीचे नैन, तो उसका उत्तर क्या दिया गया कि देनदार कोई और है, भेजत है दिन रैन, और लोग भरम हम पर करें तासों नीचे नैन। तो जो पद्यात्मक वार्तालाप था, इस वजह से उसमें तर्क वितर्क कम था, इसलिए उस समय आलोचना इतनी नहीं थी। तो डॉक्टर रामचंद्र तिवारी ने इस विषय में लिखा है कि 200-250 वर्षों के आसपास के कालखंड में सिद्धांत निरूपण में साहित्यकार लगा रहा, रीति काल में व्यवहारिक आलोचना संस्कृत की सूत्र शैली में ही आई, उससे ज्यादा नहीं आई, और वो भी पद्य में ही आई थी। रीति काल में जो आलोचना थी वो भी पद्य में ही आई थी। तो कैसे? जैसे कि बिहारी के दोहे थे, बिहारी के दोहे के बारे में कहा कि सतसैया के दोहरे जो नाविक के तीर देखन में छोटन लगे घाव करें गंभीर। तो जब घाव गंभीर कर रहा है, ये एक बात हो गई, घाव गंभीर करता है, लेकिन आलोचना क्या है कि इसके जो दोहे हैं वो नाविक के तीर होते हैं। नाविक का तीर यानी कि जो नाविक नाव में जाता है अपना तीर कमान लेके, वो क्या करता है कि वो छोटे-छोटे तीर लेके तुरंत बड़ी-बड़ी मछलियों में मारता है, तो मछली उससे गंभीर रूप से घायल होती है, नाविक उनको अपनी नाव में डाल लेते हैं। तो कभी-कभी कवियों की तुलना भी की गई थी, जैसे हम लोग बचपन में पढ़ते थे कि सूर सूर तुलसी अहि, सूर सूर तुलसी शशि, उड़गन के केशवदास, और अब के कवि खग्योतसम जहां तहां करत प्रकाश। यानी कि जो जो सारांश था, सूर सूर, सूर सूर मतलब, अब इसके भी कई अर्थ होते हैं कि सूर सूर का मतलब है एक सूरदास, और सूर का मतलब जो बिल्कुल सारांश, जो पूरे शास्त्र का, पूरे ज्ञान का, विज्ञान का जो सारांश है, वो तो सूरदास जी ने कह दिया। और उड़गन केवस केशवदास, जो कुछ बाकी जो बचा उड़ा हुआ वो केशवदास ने कह दिया। और आजकल के क्या है कि आजकल के जो कवि हैं ये खग्योत्सम, खग्योत कहते हैं जुगनू को, तो ये जुगनू हैं, इनके पास कोई भी सारांश नहीं है, कोई सार तत्व नहीं है, कोई भी सार्थक बात कहने सुनने के लिए नहीं है, इसीलिए ये सभी कवि जुगनुओं की तरह हैं जो कि इधर उधर उड़ते रहते हैं और प्रकाश करते रहते हैं, इनकी कोई क्षमता नहीं है। तो ये जो है आलोचना का एक बहुत ही चिंतित, मननशील और विश्लेषण से शून्य रूप नहीं था कि आप किसी को भी बिल्कुल खारिज कर दें कि कवियों को आप जुगनू कहते हैं, ये ऐसा रूप इसका नहीं था। तो इसमें क्या था कि इसमें बस बाकी लोगों की प्रशंसा करने के लिए शेष लोगों को नीचे कर दिया गया, ठीक है। तो इसके बाद भारतेंदु युग आया। भारतेंदु युग में Hindi Aalochna का सूत्रपात हुआ। कैसे, इसको हम मान सकते हैं सन 1850 से लेके सन अठारह सौ पिचासी के बीच में भारतेंदु युग रहा। और जो आपने पिछली वाली इकाई में भी पढ़ा था, जो मैंने आपको पिछली पिछले हफ़्ते, दो हफ़्ते में पढ़ाया है तो भारतेंदु ने जो कवि वचन सुधा और हरिश्चंद्र मैगजीन, हिंदी प्रदीप, भारत मित्र, ब्राह्मण, आनंद कादम्बिनी, ये सब जो पुस्तिकाएँ प्रकाशित होने लगी, ये उस समय के, उस दौर की समीक्षाएँ पुस्तक थी। इनमें उस समय के शास्त्र की परीक्षा आती थी, परीक्षा करती थी। नाटक एक जो लेख लिखा भारतेंदु जी ने, उसमें उन्होंने लिखा कि जो समसामयिकता है, जीवन रुचि है, स्वाभाविकता है, यथार्थता है, जीवन का यथार्थ, जीवन की जो सच्चाई है, उनके साथ जो प्राचीन नाट्य शास्त्र की उपयोगिता है और नए नाटकों की जो आवश्यकता है। नाटक नाटक नाम का उनका एक नाटक है, लेख है उनका भारतेंदु हरिश्चंद्र का, आप लोग उसे पढ़ सकते हैं, नेट पर भी अवेलेबल है जहाँ तक है। तो यहाँ से मानते हैं कि यहाँ से Hindi Aalochna शुरू हुई, यहाँ से Hindi Aalochna प्रारंभ हुई और इसीलिए भारतेंदु हरिश्चंद्र को भी Hindi Aalochna का प्रथम आलोचक कहा जाता है। इसके बाद फिर आलोचना थोड़ी बहुत आगे बढ़ी, समीक्षाओं के रूप में प्रेमघन जी ने आनंद कादम्बनी लिखा, बाण भट्ट जी ने कादम्बरी लिखा है, इसमें भी समीक्षा ही की गई थी। बाबू गदाधर सिंह ने बंग विजेता लिखी और लाला श्रीनिवास दास ने संयोगिता स्वयंवर नाटक की समीक्षा लिखी। प्रेमघन ने बहुत सारी प्रशंसाएँ लिखी। बालकृष्ण भट्ट शर्मा प्रदीप नवीन ने हिंदी प्रदीप उनके नाम का उपनाम प्रदीप लिखा करते थे, तो उन्होंने सच्ची समालोचना नाम से भी लिखा। तो कहा जा सकता है कि मोटे मोटे तौर पर अब भारतेंदु के युग में आलोचना का हल्का सा छोटे छोटे कदम पड़ने लगे थे। अब द्विवेदी युग में क्या हुआ? द्विवेदी युग में पूरा जैसे साहित्य की सभी विधाओं के परिष्कार, परिष्करण का जो एक बहुत बड़ा गुरुतर कार्य किया है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने, तो Hindi Aalochna में भी उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। और उसमें हिंदी साहित्य में तो जो वृद्धि हुई ही हुई, Hindi Aalochna ने भी एक नए कलेवर में अपने आप को ढाला, एक नया स्वरूप निखर के आया। Hindi Aalochna का भी ऐसा निखार हुआ है जितना किसी युग में नहीं हुआ, जितना द्विवेदी युग में हुआ है। कैसे? क्योंकि इसी दौर में शास्त्रीय आलोचना, तुलनात्मक मूल्यांकन, निर्णय, परिचय, व्याख्या, अन्वेषण, अनुसंधान, समीक्षा, तितीक्षा, ये सब कुछ जो है द्विवेदी युग की ही then है। क्योंकि इसमें बहुत सारे साहित्यकारों ने आलोचना साहित्य, आलोचना साहित्य का आप मोटा मोटा अर्थ ये समझिए कि जो मूल संदर्भ साहित्य नहीं, जो मूल साहित्य नहीं है, लिखे हुए साहित्य के ऊपर जो लिखा जा रहा है वह आलोचना। तो द्विवेदी युग में बहुत से जो ग्रंथ थे, पुराने ग्रंथ थे और लक्षण ग्रंथों की परंपरा का पालन करते हुए उस युग में बहुत सारे साहित्यकारों ने, जैसे कि राजा मुरारी दान ने जसवंत भूषण लिखा, लाला महाराजा प्रताप नारायण सिंह ने रस कुसुमाकर लिखा, जगन्नाथ भानुकृत ने काव्य प्रभाकर लिखा, लाला भागवानादीन कृत ने अलंकार मंजूषा लिखा, सीताराम शास्त्री जी ने साहित्य सिद्धांत लिखा, उपाध्याय सिंह उपाध्याय जिनको कि हम हरिऔध भी कहा करते थे, उन्होंने रस कलश लिखा। तो ये उस द्विवेदी युग के सैद्धांतिक ग्रंथ हैं जिनसे कि हिंदी की शास्त्रीय आलोचना का विकास हुआ। क्लासिकल क्रिटिसिज्म, क्लासिकल, ठीक है। तो इन ग्रंथों में क्या हुआ कि इन ग्रंथों में जो पुराना काल था, रीतिकालीन काल था, उनकी ग्रंथ परंपरा का भी निर्वाह हुआ और अंग्रेजी, फारसी, उर्दू, अंग्रेजी, फारसी, उर्दू आदि भाषा साहित्य के जो संपर्क थे और युगीन प्रभाव थे, जो उनके इम्पैक्ट्स ऑन द एरा थे, उनका भी पूरा पूरा समावेश हुआ। और साथ ही साथ उस युग में जो नई बातें थी, कौन सी नई बातें, यानी कि जब आपका अठारह से बात का, यानी कि 19वीं शताब्दी की जो आलोचना है, उसमें समाज में, देश में, पूरी दुनिया में बहुत से परिवर्तन हुए। तो उन परिवर्तनों का भी इस आलोचना में, जो रीतिकालीन ग्रंथों की आलोचना, ग्रंथों की परंपरा का पालन करते हुए भारतीय द्विवेदी युग के साहित्यकारों ने की, उसका बहुत बड़ा समावेश हुआ। क्यों? क्योंकि जैसा मैंने पिछली क्लास में आपसे कहा था कि अब हमारी भाषा और संस्कृतियों के और भाषाओं के और अनेक साहित्यकारों के, अन्य भाषाओं से आए हुए लोगों के, विदेशियों के, आक्रांताओं के, आक्रमणकारियों के और बहुत से अच्छे लोगों के भी संपर्क में हमारे भाषाकार, हमारे साहित्यकार आ रहे थे। तो प्राचीन सिद्धांतों के साथ ही नवीन सिद्धांत भी इस युग में बने। ये हमारे इस द्विवेदी युग में बखूबी हुआ। रसरंजन एक द्विवेदी जी ने लिखा, उसमें बहुत अच्छे छंद थे, बहुत सरल भाषा का प्रयोग हुआ, अर्थ की सौरसता थी, मनोरंजन का स्थान इसमें नहीं था, इसमें युग बोध था, कालजयी रचना थी वो, नैतिकताएं थी, मर्यादाएं थी, देश प्रेम था। ये जो उदात्त भाव हैं, ये जो उच्च भाव हैं, इन सब का उसमें पूरा का पूरा बल दिया गया था, इन सबको उभारा गया था। इसके बाद में क्या हुआ, द्विवेदी जी का आपको साहित्यिक योगदान पता है कि द्विवेदी जी ने सबसे पहले एक सरस्वती नामक पत्रिका निकाली थी। तो द्विवेदी जी क्या था कि द्विवेदी जी हमारे पूरे के पूरे इस हिंदी साहित्य कालखंड के हमारे उद्धारक हैं। उनके अंदर एक नवीनता है, एक चेतना है, एक विशेषता है। वो हमेशा हर नए विचार का स्वागत करते हैं, नई परिस्थितियों में वो साहित्य साधना करते हैं और साहित्य कार्य को वो एक दायित्व बोध से जोड़ते हैं।
साहित्यकार को वो खुला नहीं छोड़ देते, एकदम खुला नहीं कि तुम जो चाहो सो लिखो, नहीं, साहित्यकार का साहित्य बोध है, दायित्व बोध है। तो उन्होंने सरस्वती पत्रिका के माध्यम से इन सभी कार्यों को संपन्न किया, जिसमें कि हिंदी साहित्य की आलोचना को नई दिशा मिली। उसी दौर में और बहुत से आलोचक पैदा हुए जिन्होंने बहुत काम किया और जो द्विवेदी जी के बहुत खासम खास भी हुआ करते थे, जैसे कि मिश्र बंधु, मैंने आपको पिछली बार बताया था कि दो भाई थे, सुखदेव बिहारी मिश्र, तीन भाई थे, सुखदेव बिहारी मिश्र जी, श्याम बिहारी मिश्र जी और गणेश बिहारी मिश्र जी। तीन बंधुओं का मैंने आपको पहली बार, पहले दो तीन क्लास पहले स्लाइड दिखाई थी ना हिंदी गद्य साहित्य के इतिहास में। तो ये सब उसी समकाल में पदम सिंह शर्मा, मिश्र बंधु, लाला भगवान दीन और इन लोगों ने जो बहुत सा काम किया, हिंदी मिश्र बंधुओं ने हिंदी नवरत्न का, उसमें भी मैंने चर्चा की थी आपकी। तो ये काफी काम उस दौरान हुआ और इस आधार पे हिंदी नवरत्न एक ग्रंथ बनाया मिश्र बंधुओं ने, उसमें उन्होंने हिंदी के नौ कवियों को श्रेणीबद्ध किया और उनकी रचनाओं को आलोचना में लाए। ये सबसे बड़ा काम आलोचना के क्षेत्र में हुआ, जिसमें कि जिसमें सबसे पहले सूर, तुलसी, देव, बिहारी, केशव, भूषण, सेनापति, चंद्र और हरिश्चंद्र, इन नौ कवियों की रचनाओं को सीरियल करते हुए इनकी रचनाओं के ऊपर आलोचना का काम किया गया और ये बहुत बड़ा काम था उस समय। तो इसके बाद में इसमें थोड़ा सा विवाद हुआ। विवाद क्या हुआ कि इसमें ये हुआ कि देव को बिहारी से बड़ा कवि माना गया। अब देव को बिहारी से बड़ा कवि पदम सिंह शर्मा जी ने नहीं माना, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने बिहारी को बड़ा सिद्ध किया। तो इसके लिए उन्होंने तुलना करते हुए अखाड़े में वो उतर के आ गए और उनके साथ साथ लाला भगवान दीन भी आ गए। और इन्होंने फिर क्या किया कि इन्होंने एक उसके उत्तर में एक और पुस्तक लिखी, देव और बिहारी। ये भी अपने आप में आलोचना की एक बहुत संग्रहीण, बहुत पठनीय पुस्तक रही। तो इसमें इन्होंने जो मिश्र बंधुओं ने किया था, क्या किया था मिश्र बंधुओं ने? मिश्र बंधुओं ने देव को बिहारी से ऊंचा कवि मान लिया था, तो इसमें इन्होंने क्या किया, इसमें इन्होंने बिहारी को देव से बड़ा कवि माना, देव को बड़ा कवि सिद्ध किया। तो इसका एक दूसरे के वो विरोध में दो पुस्तकें लिखी गई। तो इस तरीके से फिर इस युग में बहुत साहित्य की आलोचना हुई, बहुत सी फिर पत्रिकाएं निकलने लगी, समालोचक निकली, नागरी प्रचारणी सभा ने पत्रिका निकाली अपनी, इंद्र नाम से एक पत्रिका निकली, माधुरी नाम से एक पत्रिका निकली और समालोचना नाम से एक पत्रिका निकली। और इन सबसे चलते चलते फिर इन्हीं पत्रिकाओं में उस समय के बहुत बड़े बड़े लोग लिखा करते थे, जिनमें जगन्नाथ दास रत्नाकर भी थे, वो भी लिखते थे और महावीर प्रसाद द्विवेदी स्वयं तो लिखते ही थे, बहुत सी चीज़ें वो लिखते थे। द्विवेदी जी ने बहुत सारा कार्य किया है हमारे एक आ, कहना चाहिए अगर मैं इसको आ, मैं भारतीय परंपरा में कहूँ कि एक मोहल्ले की बात को दूसरे मोहल्ले में पहुँचाने का बहुत बड़ा काम आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने किया है और वो बहुत समालोचक के ढंग से लिखते थे कि किसी पुस्तक में या किसी ग्रंथ के प्रबंध में क्या लिखा गया है, वो किस ढंग से लिखा गया है, वह विषय के हिसाब से पूरा न्याय कर पाया है कि नहीं कर पाया है, उससे कोई मनोरंजन होता है कि नहीं होता है, किसी को लाभ पहुँचता है कि नहीं पहुँचता है, लेखक ने कोई नई प्रस्थापना की है कि पुरानी बातों का ही पृष्ठपोषण किया है, कोई विचारणीय विषय रखा है कि नहीं, कोई चेतना के लिए जागरूकता का प्रश्न उठाया है कि नहीं। तो सामान्यतः समालोचक को जिन बातों का ध्यान होना चाहिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के युग में, द्विवेदी युग में, इन आलोचकों ने इस बातों पर बहुत लंबी चर्चा की और बहुत ध्यान दिया। उस दौर में उन्होंने बहुत सी रचनाएँ की और बहुत से पत्र पत्रिकाएँ निकाले, बहुत से ग्रंथ निकाले और बहुत सारे लोगों पर चर्चाएँ की, जायसी पर, तुलसी पर। और इनकी जो रचनाओं की जो विवेचना होती थी उसमें एक एक छोटी छोटी चीज के ऊपर बहुत गंभीर रचना होती थी, बहुत गंभीर विशद विवेचन होता था, रस के ऊपर, छंद के ऊपर, अलंकार के ऊपर, गुण दोष के ऊपर और उसकी भाषा के ऊपर। भाषा के ऊपर उस दौर में बहुत ध्यान दिया जाता था। आजकल की तरह नहीं कि स्वच्छंद भाषा इंग्लिश चल रही है। आ, अभी मैं परसों सुन रहा था, कोई कह रहा था अरे देखो देखो आउट आओ, आउट आओ, बाहर आओ को आउट आओ, अरे देखो देखो आउट आओ, कितनी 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 स्वीट विंड चल रही है। हे भगवान, मन करता है इसको पकड़ के डुबो दो कहीं, किसी समुद्र में डुबो दो ऐसा हिंदी बोलने वालों को, कितनी स्वीट विंड चल रही है। अरे भाई सीधे सीधे आप नहीं कह सकते कितनी शीतल मंद सुगंध पवन बह रही है, समझ रहे हैं? तो आ, उस युग के दौर के लोगों ने भाषा के ऊपर बहुत ध्यान दिया। शुक्ल जी ने खासतौर से सूर, तुलसी, जायसी के ऊपर बहुत अच्छी उन्नत आलोचना लिखी, उन्नत आलोचना की है उन्होंने। उनके ग्रंथ अगर कभी आप देखें आपके पुस्तकालय में मिले, चिंतामणि, रस मीमांसा, कविता क्या है, काव्य में रहस्यवाद, साधारणीकरण और व्यक्ति वैचित्रवाद, रसात्मक बोध के विविध रूप, ये सब जो निबंध लिखे शुक्ल जी ने, वो अपने आप में काव्य शास्त्रीय मेधा के और स्वतंत्र चिंतन शक्ति, इतनी उदात्त चिंतन शक्ति के साथ साथ भारतीय जीवन परंपरा, भारतीय काव्य शास्त्र की परंपरा, उसका विशद ज्ञान, गंभीरता, उसकी गहराई, उसका व्यापक लोक अनुभव और गहरी लोक संस्कृति के साथ जो उनकी संपर्कता थी, जो उनका संवेदनात्मक लगाव था, इन सब के साथ इन ग्रंथों की रचना की गई।
तो आचार्य शुक्ल ने जो व्यावहारिक समीक्षा की, वो बहुत उत्कृष्ट स्तर की है और उसमें मूल तत्व यही था कि वो लोक मंगल पर ध्यान देते थे, लोक धर्म पर, लोक की मर्यादा पर, लोक लाज पर। और उसी समय से ये चला कि यद्यपि शुद्धम लोक विरुद्धम न करणीयम न करणीयम। चाहे कोई चीज़ कितनी भी शुद्ध हो, यदि वो लोक विरुद्ध है तो नहीं करनी है। इसी तरह से शुक्ल जी के युग में जो आलोचना थी, उसमें बहुत और पत्र पत्रिकाओं का विकास हुआ, जो बहुत से अन्य लेखक, अन्य समालोचक पैदा हुए। उस समय के बहुत प्रसिद्ध लेखक, बहुत सारे प्रसिद्ध समालोचकों में जैसे कि कृष्ण शंकर जी थे, लक्ष्मी नारायण सुधांशु जी ने, लक्ष्मी नारायण जी ने सुधांशु के नाम से एक पत्रिका निकाली थी, और आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी थे, पंडित कृष्ण शंकर शुक्ल जी भी थे, और ये सब आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के समकालीन ही हैं। शुक्ल युग में ही इनकी गणना होती है और इन्होंने बहुत सारी चीजें उस दौर की, जैसे कविवर रत्नाकर है, केशव की काव्य कला है। केशव की काव्य कला में तो पंडित कृपा शंकर शुक्ल जी ने एकदम ऐसा अनुसंधान किया है। अभिषेक जी, यदि आपको कहीं वो पुस्तक मिल जाए तो आप अपने विद्यार्थियों को ज़रूर दीजिए कि हम लोग जो आजकल जो पीएचडी करते हैं, कहीं से यहाँ से पकड़ा वहाँ से पकड़ा, आज तो इंटरनेट है, गूगल है, कहीं से कुछ भी उठा दिया। इस समय इतने बड़े-बड़े पुस्तकालय हैं, उन पुस्तकालय में हजारों पीएचडी की थीसिस और शोध प्रबंध रखे हैं। अगर आप कभी देखें केशव की काव्य कला तो आपको देख के आश्चर्य होगा कि कैसा विद्वतापूर्ण अनुसंधान कृपाशंकर शुक्ल जी ने उस पुस्तक में किया है। कवियों की क्या विशेषताएँ होनी चाहिए, ये कविवर रत्नाकर में मिलेगा आपको। ठीक है, तो इसमें थोड़ा दो विषय भी चले। कृपाशंकर शुक्ल जी ने आचार्य शुक्ल की केशव दास संबंधी जो स्थापनाएँ थी उनका विरोध तो नहीं किया, लेकिन उनकी जो सहजता थी, जो उनकी काव्यात्मकता थी, उसकी बड़ी ही गंभीर मीमांसा और समीक्षा की है। वह बहुत सारगर्भित है। उनकी तर्क शैली, उनके द्वारा जो उन्होंने स्थापित किया है, जो गांधीर्य है शैली का, जो भाषा की जो ऊंचाइयाँ हैं, जो शब्द सौष्ठव है, जो व्याकरणिक रचना है, उनके ऊपर उन्होंने बहुत गंभीर विचार विमर्श किया है। तो इस दौर में आलोचनात्मक बुद्धि का बहुत विकास हुआ। इसी प्रकार जो विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी ने हिंदी साहित्य का अतीत लिखा, बिहारी की बाघ विभूति लिखी, इसमें उत्कृष्ट आलोचनात्मक बुद्धि आपको देखने को मिलेगी।
और इसमें इन्होंने जो रीति काल के और अन्य कवि थे उनका भी बहुत वर्णन किया, बिहारी का, केशव का, घनानंद का, है ना। और इन सब लोगों के, घनानंद के उस समय के और कौन कौन याद करिए, भूषण है, रसखान है, है ना। इन सब की विस्तृत समीक्षा की कि उसी दौर में लिखा गया उनकी घनानंद ने लिखा कि या बाण किसने लिखा, घनानंद ने या बाघ बाण ने किसने की प्रेम को पंथ कराल महातरवार की धारे पे धावनो है। तो इसकी बड़ी बड़ी मीमांसाएं हुई कि जो प्रेम का पंथ है ये बहुत आसान पंथ नहीं है, ये तलवार की धार पे दौड़ने जैसा है, है ना। तुम कौन से कौन से उस आ, आ, तुम कौन से कौन की बात करो लला, इस तरह की एक बड़ा अच्छा छंद है, मैं भूल रहा हूँ, याद आ जाएगा। तो ऐसी रचनाओं की मीमांसा उस दौर में हुई। तो इससे उस दौर की जो सबसे बड़ा आनंद मैं आपको सूक्ष्म में बताऊं कि उस दौर का सबसे बड़ा आनंद क्या है कि उस दौर की रचनाएं और उस दौर की रचनाओं के ऊपर की गई आलोचनाओं को यदि हमारे हिंदी साहित्य का विद्यार्थी पढ़ेगा तो मैं एक चीज की एक चीज की गारंटी लिख के देता हूं कि आप जीवन में कभी निराश नहीं होंगे। आपके पास सुख संपत्ति भौतिक रूप में हो चाहे ना हो, आपके पास करोड़ों रुपए हो ना हो, करोड़ों की संपत्ति हो ना हो, बड़ी बड़ी गाड़ियां हो ना हो, लेकिन यदि ये साहित्य संपदा यदि आपके मन मस्तिष्क में और अगर हृदय में है तो आप जीवन को जिएंगे बड़े आनंद में, आप कभी निराश नहीं होंगे। आप उस दौर के साहित्य को पढ़िए, ठीक है। तो बाबू गुलाब राय भी उस दौर में आए, उन्होंने भी दो बहुत अच्छे ग्रंथ लिखे, सिद्धांत और अध्ययन और काव्य के रूप। इसमें इन्होंने न कि सिर्फ देशी विदेशी बहुत से विद्वानों की आ, मंतव्यों को लेके हुए, उनके मतों को लेके इसमें इन्होंने आलोचनाएं की। प्राचीन और भारतीय दोनों ग्रंथों को, दोनों ग्रंथकारों को इन्होंने इसमें लिया। इसी में शुक्ल जी का जो काव्य शास्त्र का जो व्याख्यान, पुनर्व्याख्यान था, और उन्होंने जो देसी और विदेशी दोनों आलोचकारों को आलोचना करने वाले साहित्यकारों के दोनों आलोचना करने के दोनों के सिद्धांत अलग अलग है ना, विदेशी और पाश्चात्य और हमारे भारतीय लोगों के। तो शुक्ल युग में एक बड़ा अच्छा काम हुआ कि हमारी हिंदी के गद्य की, हिंदी के साहित्य की आलोचना करने वाले लोगों ने दोनों ही पक्षों को, दोनों ही आलोचना के सिद्धांतों को समान रूप से समझा, देखा और उसके आधार पर उन्होंने आलोचनात्मक ग्रंथों की रचना की। इससे क्या लाभ मिला? जब हम दोनों पक्षों को देखना जानते हैं, पक्ष को भी और विपक्ष को भी, जब हम दोनों पक्षों को देखना जानते हैं तब तब हमको सही दृष्टि का अंदाज़ा होता है। सही दृष्टि का अंदाज़ा होता है। ठीक है ना? तो ये एक हमारी आलोचना हुई शुक्ल युग की और द्विवेदी युग की। अब शुक्ल जी के बाद का जो युग है, अब कौन सा युग आ गया? वीर गाथा काल से लेके छायावादी काव्य धारा तक का जो साहित्य था, वो था रामचंद्र शुक्ल जी के युग का। उसमें अधिकांश रचनाएँ युद्धों, क्योंकि वो युद्धों का काल था, है ना? छायावाद तब प्रारंभ में था। एक बात सीधी सीधी ना कह के किसी के आक्षेप में बात कही जाती थी। तो उस दौर की जो आलोचनाएँ थी, वो उनका स्वरूप भी ऐसा ही था। इसके बाद क्या हुआ कि इसके बाद में फिर छायावादी कवि जब आए तो उनको लगा कि उनके साथ न्याय नहीं हुआ है। उनकी जो रचनाएँ हैं, हमारे उस दौर के आलोचकों ने, कौन से दौर के? जो शुक्ल जी वाले दौर के आलोचक थे, निश्चित रूप से मैं भी ये मानता हूँ कि थोड़ा सा वो लोग पक्षपातपूर्ण थे, थोड़ा सा पूर्वाग्रहों से ग्रसित थे। अब जो पूर्वाग्रहों से ग्रसित रहे होंगे तो जब नी, ये जो कविगण हमारे छायावाद वाले लोग जब आए कौन कौन से? प्रसाद, पंत, निराला, महादेवी, जब ये लोग मुखर हुए, तब इन्होंने इस बात को उठाया कि भाई हमारे साहित्य की आलोचना करने का दूसरे लोगों को क्या अधिकार है जो कि उस दौर की रचनाओं को पढ़ते नहीं है, उस दौर की रचनाओं के साथ उनका एकाकार नहीं है। तो अब क्या हुआ कि इन लोगों ने फिर अपनी विशेषताएँ, अपनी भूमिकाएँ, जो पुस्तकों में जो भूमिकाएँ लिखना शुरू किया, जो साहित्य लिखने से, ग्रंथ लिखने से पहले इन्होंने खुद अपनी भूमिका लिखना शुरू किया कि मैं इस ग्रंथ की रचना क्यों कर रहा हूँ या क्यों कर रही हूँ। और इससे क्या हुआ, एक नया सूत्रपात हुआ, यानी कि रचना ग्रंथ आने से पहले ग्रंथ की भूमिका में ग्रंथकार ने, रचनाकार ने अपनी मन स्थिति को स्वयं लिखना शुरू कर दिया कि भाई आप अपने पाठक से एक संवाद कर रहे हैं और अपने पाठक को ये बता रहे हैं कि भैया तेरे हाथ में जो एक किताब है, तेरे हाथ में ये जो पुस्तक है, तेरे हाथ में ये जो ग्रंथ है, यह ग्रंथ मैंने क्यों लिखा है, मुझे क्या आवश्यकता आन पड़ी। अब जरा जिन लोगों ने मानस पढ़ा है वो पढ़ें, शुरुआत का याद करें कि तुलसी ने खुद लिखा है कि स्वांतः सुखाय, अपने सुख के लिए लिख रहा हूं। बच्चन जी, बच्चन जी ने तो भूमिका अपनी आत्मकथा की बहुत अच्छी लिखी है, उसमें उन्होंने मानसेन का भी नाम लिया है। प्रेमचंद जी की मैंने आपको बताई थी, अमृता प्रीतम ने अपने विषय में बहुत कुछ लिखा है। तो साहित्यकार रेणु ने मैला आंचल के विषय में लिखा है कि भाई इसमें फूल भी हैं, सूल भी हैं, कांटे भी हैं, इसमें गंध है, दुर्गंध है, सुगंध है, मैं किसी से दामन बचा नहीं पाया। तो जब ग्रंथकार स्वयं यह लिखने लगा कि मैंने ये रचना क्यों की है तो यह एक तरह से उसकी अपने बारे में स्वयं की आलोचना का स्वरूप निखर के आने लगा। हालाँकि इसको ज़्यादा नहीं स्वीकार किया गया क्योंकि यह प्रवृत्ति आई अंग्रेज़ी लेखकों से। अंग्रेज़ी लेखकों में क्या होता है कि वो कुछ लिखते हैं तो उसका प्रीफेस दिया करते हैं, इंट्रोडक्शन दिया करते हैं अपनी किताब में। तो हमारे यहाँ ये अंग्रेज़ी के लेखकों से आया तो पंत ने और महादेवी जी ने इसका बहुत बचाव किया। उन्होंने बोला कि भाई हम तो लिखेंगे, हम क्यों नहीं लिखेंगे? बल्कि महादेवी जी ने तो जितना रेखा चित्र लिखा है, जितना संस्मरण लिखा है, वो मेरा अपना, मैं किसी साहित्यकार का नाम नहीं ले रहा हूँ, वो मेरा अपना मानना ये है कि उन्होंने, उनके रेखा चित्र उनके संस्मरण, उनके यात्रा वृतांत अपनी भूमिकाएँ लिख रहे हैं, अपनी ही आलोचना वो कर रहे हैं कि मैं ऐसा क्यों बन गया। जैसे कि मैं अपने जीवन की बात करूँ या आप अपने जीवन की बात करें तो आप अगर कोई रचना लिखने लगे, कोई ग्रंथ लिखने लगे, तो निश्चित रूप से आप अपने बारे में लिखेंगे ना कि भाई मैंने क्यों लिखा है। तो अगर आपका कोई साहित्यकार इस बात से मना करे तो आप क्या करेंगे कि आप एक रचना लिख, आप एक लेख लिखेंगे, आप एक यात्रा विवरण लिखेंगे, आप एक संस्मरण लिखेंगे, आप एक रेखा चित्र लिखेंगे। और उस रेखा चित्र में जैसे कि गिल्लू, गौरा, या मेरी एक, मेरा एक रेखा चित्र है जॉन नहीं रहा, एक ओ नन्हे से फरिश्ते, तो उसमें मैं क्या करता हूँ, मैंने क्या किया कि मैंने लिखा तो उस पात्र के विषय में, पात्र के साथ अपने जीवन के संस्मरण लिखे, मेरा जीवन उसके साथ कैसे चला, लेकिन उसके साथ साथ मैं कैसा हूँ, मतलब कवि कैसा है, लेखक कैसा है, वो उसमें लिखने लग गया। तो भूमिकाओं में भी ये उसका अपना व्यक्तित्व निखर के आने लगा, वो अपने बारे में बात करने लगा, अपनी भूमिका बताने लगा, और रेखा चित्रों में, संस्मरणों में, यात्रा वृत्तांतों में, डायरियों में, ये सब लेखन के ही नए प्रकार बन गए। तो इसमें क्या हुआ कि जब हमारे छायावादी लोगों ने बिल्कुल स्पष्ट कर दिया कि भाई ये हमारे आज के युग की आवश्यकता है और हमारे आज के, आज का जो हमारा मनुष्य है उसके अंतर मन की ये अदम्य अभिव्यक्ति है और इसे हम रेखांकित करेंगे, हमें ये रेखांकित करना चाहिए। तो क्या हुआ कि फिर उनके काव्य को समझने में आसानी हुई। जैसे कि महादेवी ने लिखा मैं नीर भरी दुख की बदली। अब जब महादेवी ने ये लिखा मैं नीर भरी दुख की बदली, तो महादेवी के जीवन के कष्टों को जिसने देखा, महादेवी के जीवन को जो जानता है, उसको ये समझ में आ गया कि महादेवी ने क्यों लिखा? महादेवी के अपने व्यक्तिगत जीवन के जो दुख थे, जो कष्ट थे, या जो उनका अपना जीवन बचपन था, है ना? तो ये इसकी जब पंत और महादेवी जी ने जब इसको युग की आवश्यकता बताया भूमिका लिखने को, यानी अपने विषय में बताने को, तो इसके बाद में फिर जो आलोचक आए, जैसे कि नंद दुलारे वाजपेयी, शांति प्रिय द्विवेदी, डॉक्टर नगेंद्र, इन लोगों का तो धर्म ही, इनका तो साय, या डॉक्टर नामवर सिंह फिर थोड़ा बात के रहे, तो इनको तो फिर माना ही आलोचक जाता है। ये तो साहित्य का एक समझने की बात है अभिषेक जी और जो भी लोग सुन रहे हों, हम लोग एक बार बहुत सारे प्रोफेसर बैठ के इस बारे में चर्चा कर रहे थे, तो मैंने किसी का एक वक्तव्य दिया कि आलोचक कितना ही बड़ा क्यों ना हो, साहित्यकार नहीं होता, उसे आलोचक ही कहा जाता, उसे साहित्यकार नहीं कहा जाता। और देखिए नामवर सिंह जी ने इतनी किताबें लिखी है कि एक कमरा भर जाए, लेकिन उनको उनका परिचय आलोचक के रूप में दिया जाता है, साहित्यकार के रूप में नहीं दिया जाता, है ना। और राम वृक्ष बेनीपुरी ने सिर्फ आठ सात निबंध लिखे हैं, बाबू गुलाब राय ने चार से दस निबंध लिखे होंगे, या चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने दो चार कहा, एक कहानी लिखी है, बताते हैं ऐसा, हालांकि सात कहानियां हैं उनकी, लेकिन उनको साहित्यकार कहा जाता है, उनको आलोचक। तो इन लोगों ने क्या किया, ये जो आए बाद के आलोचक, इन्होंने आचार्य शुक्ल की जो आलोचना परंपरा थी उसका विकास किया, अनेक संदर्भों में मौलिक दृष्टि दी, और फिर उसके बाद में Hindi Aalochna का फिर बहुत गंभीर विकास हुआ और आलोचना अपने कई स्वरूपों को बदलती हुई सैद्धांतिक आलोचना, शास्त्रीय आलोचना, ऐतिहासिक आलोचना, अंतश्चेतनावादी आलोचना, मनोवैज्ञानिक, प्रभाववादी, स्वच्छंदतावादी, फिर इन रूपों में अलग-अलग बढ़ने लगी। अब मैं थोड़ा-थोड़ा आपको बताता हूं कि स्वच्छंदतावादी आलोचना क्या रही। स्वच्छंदतावादी, जैसे इसके नाम से ही आपको परिचय मिल रहा है कि ये छायावादी जो काव्य धारा के मूल्यांकन के साथ शुरू हुई। पुराने आचार्यों ने छायावादी काव्य की नवीन चेतना को सही परिप्रेक्ष्य में नहीं समझा और न उसका ठीक ढंग से मूल्यांकन किया। क्यों कि उन्होंने क्या किया कि जो छायावादी कवियों ने जो लिख दिया, उन्होंने, इन लोगों ने अपने जो काव्य सिद्धांत थे, अपनी जो मान्यता थी, इनका जो अपना मन मानस था, इन्होंने जो सोचा समझा, इनको जो समझ में आया। मान लिया मैं आपको कोई एक सूत्र बताऊं और वो सूत्र आपसे कहूं इसकी व्याख्या करो, तो उस सूत्र की व्याख्या हो सकता है आप सामने इस समय तेईस विद्यार्थी हैं, एक अभिषेक जी को निकाल दो, अमित को निकाल दो, तो इक्कीस मान लो। तो मान लिया ये इक्कीस विद्यार्थी हैं, अगर मैं एक एक वाक्य कहूं या एक दोहा सुनाऊं तो ये लोग उस दोहे का अपने अपने हिसाब से अर्थ लिखेंगे। तो यही स्वच्छंदतावादी आलोचना में हुआ कि उन लोगों ने ये माना कि हमारे काव्य का इन लोगों ने अपने अपने हिसाब से जो अर्थ निकाल लिया है, ये सही अर्थ नहीं है। तो इसके लिए इन्होंने आचार्य नंददुलारे वाजपेयी ने, जिनके ऊपर के शुक्ल जी का बहुत प्रभाव था, लेकिन उन्होंने इस बात को बढ़ावा दिया कि हाँ भाई बिल्कुल ठीक है, आपको भी अपनी बात कहने का अधिकार है। तो उन्होंने क्या कहा? तो उन्होंने ये कहा कि साहित्य अपने आप में एक स्वायत्त सत्ता है, ऑटोनोमस पावर है, ऑटोनोमस एंटिटी है। ऑटोनोमस का मतलब कि साहित्य को किसी और के सिद्धांतों से मूल्यांकित होने की कोई आवश्यकता नहीं है। इनका कहना यह था। स्वायत्त कहने का मतलब, ऑटोनोमस कहने का मतलब यह है कि काव्य का महत्व तो काव्य के अंतर ही है, काव्य का महत्व काव्य के बाहर थोड़ी है। तो इन्होंने ये बोला कि जो आलोचक है वो बाहर ही है, वो कवि नहीं है, वो काव्य, वो साहित्यकार नहीं है। तो इनका कहना ये था कि काव्य का जो महत्व है वो काव्य के अंतर्गत ही छुपा हुआ है, किसी बाहरी वस्तु में नहीं है। और काव्य या साहित्य तो अपने आप में स्वतंत्र सत्ता है, उसकी एक स्वतंत्र प्रक्रिया है, एक पूरा एक इंडिपेंडेंट प्रोसेस है। और जो इंडिपेंडेंट प्रोसेस है, जो प्रोसेस इंडिपेंडेंट है, तो उसका एग्जामिनेशन कोई बाहर वाला कैसे कर सकता है? वह समझ रहे हैं आप? इनका कहना यह था कि when the process is independent, how it can be examined by outsource examiner? नहीं समझे? ऐसे समझिए, मान लिया आपकी गंगा आपकी नदी है, भद्रक नदी है, कालिंदी नदी है, गंगा है, यमुना है। तो गंगा में यमुना में जो डूब रहा है, जो आनंद ले रहा है, जो नहा रहा है, क्या तट पर बैठा हुआ व्यक्ति यह लिख सकता है कि गंगा में नहाने का आनंद क्या होता है? नहीं लिख सकता, नहीं लिख सकता, यह कहा गया। तो इस धारणा के तहत उन्होंने छायावादी काव्य का एक मूल्यांकन किया। बहुत स्पष्टता से उन्होंने ये कहा कि छायावाद का अपना जीवन दर्शन है, अपनी भाव संपदा है, और द्विवेदी कालीन जो कविता की परिपाटीबद्धता थी, नीतिमत्ता थी, स्थूलता थी, वो सब गलत है। अब हम इसके विरुद्ध खड़े हैं। और कविता अब क्या है, अब एक नवोन्मेष होगा, कविता का नवोन्मेष होगा, अनुभूति प्रवण कविता होगी। बहुत ज्यादा आप उस पुराने सिद्धांतों में मत जाइए। अब अनुभूति, दर्शन और शैली, इन तीनों को मिलके जो कविता है, ये राष्ट्रीय चेतना भी होगी, इसमें स्वर आएगा, राष्ट्रीय चेतना का ओज आएगा, इसमें आध्यात्मिक पक्ष भी होगा। तो इस तरह की जब इन्होंने स्थापनाएं की तो इससे क्या हुआ कि छायावाद के संबंध में जो बहुत से भ्रम थे वो टूटने लगे, जो बने बनाए दुर्ग थे वो ढहने लगे। और फिर क्या हुआ कि वास्तव में काव्य की स्वस्थ मूल्यांकन परंपरा का विकास हुआ। और इस दौर में नंद दुलारे वाजपेयी जी ने आधुनिक साहित्य, नया साहित्य, नए प्रश्न, जयशंकर प्रसाद, कवि निराला, हिंदी साहित्य, बीसवीं शताब्दी, ऐसे ग्रंथ लिखे गए और नए नए आलोचनात्मक सिद्धांतों का, समीक्षा सिद्धांतों का यही वो युग आया जहाँ पे फिर आलोचना शब्द को समीक्षा के साथ साथ समानांतर लेके चलना पड़ा। तो वाजपेयी जी के साथ ही डॉक्टर नागेंद्र रहे। इन्होंने इसको बहुत, यद्यपि डॉक्टर नागेंद्र जो हैं उनको हमारे हिंदी साहित्य में बहुत श्रद्धा के साथ रसवादी समीक्षक कहा जाता है। डॉक्टर नगेंद्र को रसवादी समीक्षक कहा जाता है कि उनकी जो रस सिद्धांत की जो मनोवैज्ञानिक व्याख्या है ना, और उनका जो मूल काम है डॉक्टर नगेंद्र का, काव्य भाषा के ऊपर, काव्य बिंब, बिंब के ऊपर डॉक्टर नगेंद्र बड़ा आनंद लेके बात करते हैं कि किस काव्य में बिंब कौन सा उभर के आता है, कौन से बिंब, कौन से प्रतीक, और शैली विज्ञान के ऊपर डॉक्टर नगेंद्र ने बहुत गूढ़ काम किया, बहुत गहन अध्ययन किया है। और ये इसी वजह से डॉक्टर नगेंद्र की समीक्षाएं, डॉक्टर आचार्य रामचंद्र शुक्ल की समीक्षाएं, ये किसी भी रूप में मैं तुलना साहित्यकारों की नहीं हो सकती। मैं हमेशा ये मानता हूं कि हम हिंदी के पाठकों को साहित्यकार की कभी तुलना नहीं करनी चाहिए। कैसे? आप लोगों को गूढ़ मंत्र बताता हूँ, गुरु मंत्र बताता हूँ। जैसे मिठाई की दुकान पे जाके आप अपनी जेब में जितने पैसे हैं ना, उतने पैसे से अच्छी अच्छी सब मिठाइयां लाओ, सबके स्वाद अलग हैं, सबका आनंद अलग है, सबका रस अलग है। यदि भी सब में वही चीनी है, वही मैदा है, वही मावा है, वही गुड़ है, पर रसगुल्ले का स्वाद अलग है, बालूशाही का अलग है, जलेबी का अलग है, चमचम का अलग है, लड्डू का अलग है, सबका आनंद अलग है। तो हिंदी के पाठक को कभी भी साहित्यकारों के बीच में तुलना में नहीं फंसना चाहिए, ठीक है। सबको पढ़ना चाहिए, सबका आनंद लेना चाहिए। इसके बाद फिर स्वच्छंदतावादी के बाद फिर प्रभाववादी या प्रभाव अभिव्यंजक आलोचक हुए। इसमें भी लगभग उसी चीज का विकास हुआ। इस पद्धति में क्या हुआ कि इस पद्धति में थोड़ा सा एक आगे के और चरण पर गए आलोचक कि एक पाठक ने जो रचना पढ़ी, उस पाठक के ऊपर उस रचना को पढ़ने के बाद उसके मन में, उसके हृदय पर क्या-क्या मार्मिक प्रभाव पड़े, उसकी अपनी मनोभावना, उसकी अपनी मनोदशा में क्या परिवर्तन आए, उसके मन में कौन सा भाव जगा, इन चीजों को कलमबद्ध करना। जैसे पाठक ने पढ़ा, अब पाठक रो रहा है, तो पाठक रो रहा है ये लेखक को तो नहीं पता, काव्यकार को तो नहीं पता, तो यह जो प्रभाववादी या प्रभाव अभिव्यंजक आलोचक जो हुए, इन्होंने क्या किया कि इन्होंने रचना को पढ़ने के बाद उसके श्रोता पर या पाठक पर क्या प्रभाव पड़ा, इनको शब्द देना शुरू किया। तो इसीलिए इसको प्रभाववादी या प्रभाव अभिव्यंजक आलोचना कहा गया, क्योंकि इसमें हमने पाठक के मन पर जो प्रभाव पड़ा उसका वर्णन किया, उसका लेखन किया। और डॉक्टर नगेंद्र ने इसमें भी महारत हासिल की कि उसमें उनके प्रभावों में अभिव्यंजना बहुत हुई है। और हालाँकि उससे पहले पंत जी की भी जो आलोचना है, पंत संबंधी आलोचना, उनमें चाहे पंत ने भी लिखा हो, लेकिन उनमें भी ये था कि फिर वो लोग ज्यादा किसी सिद्धांत से नहीं बंधे थे, उन्होंने अपने खुले मन से वो लिखा है। इसके बाद में मनोवैज्ञानिक और अंतश्चेतनावादी आलोचना हुई, जैसा मैंने आपसे कहा था परिचय के समय कि इसमें साइकोलॉजिकली मनोविज्ञान साइकोलॉजी आ गई कि जो लेखक है उसने तो एक रचना की, उसने तो एक ग्रंथ दिया, उसने तो एक लेख लिखा, उसने तो एक काव्य दिया, लेकिन लेखक किस मनस्थिति का है, लेखक का मनोविज्ञान क्या है, लेखक की साइकोलॉजी क्या है, जो लेखक जिसका जैसा बचपन रहा होगा, जैसे उसके संस्कार रहे होंगे, जैसे उसका लालन पालन हुआ होगा, जैसे उसका जीवन बीता होगा, जिन परिस्थितियों से वो निकल के आया होगा, जो उसका संस्कार बनी होंगी, वैसा ही तो लिखेगा। अब क्या चेतन भगत आ, दो दो बैलों की कहानी लिख सकते हैं, या देवीदत्त पटनायक गोदान लिख सकते हैं? बताइए। या आ, आपके जो और भी किन्हीं भी सो कॉल्ड बड़े बड़े लेखकों को, अंग्रेजी के लेखकों को ले लीजिए या आज के हिंदी के लेखकों को ले लीजिए, तो क्या ये जो है अंधा युग लिख सकते हैं? लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते। तो जो लेखक जिस मनो मानसिकता से पदा पला बढ़ा, जैसा मैंने आपको पिछली बार कहा था कि मोहन राकेश अभी जो पाकिस्तान है उसमें उनका घर था और उनके पिताजी को, उनकी पिताजी की अर्थी पड़ी हुई थी और किराएदार कह रहा था कि तब अर्थी उठाने दूँगा, मकान मालिक कह रहा था कि अर्थी को तब उठाने दूँगा जब मैंने पहले मकान का किराया पूरा करोगे, और उस समय उनकी आयु कोई सात आठ दस वर्ष रही होगी। तो जिस बच्चे ने ये हृदय विदारक दृश्य देखा होगा, तो वो कैसे लेख लिखेगा, कैसे उपन्यास लिखेगा? अमृता प्रीतम का पारिवारिक जीवन हमेशा डिस्टर्ब रहा, तो ऐसा व्यक्ति कैसा लिखेगा? कृष्णचंद्र, मंटो, सदात हसन, बेदी, पुंज, उस दौर के भीष्म साहनी, ये दौर के लेखक जिन्होंने बंटवारा देखा, तो इनके लेखन में बंटवारा ही तो आएगा। क्यों? क्योंकि उस दौर की मानसिकता थी, उस दौर में जो सामने गुजर रहा है, जिसने अपना भरा पूरा घर उजड़ता हुआ देखा हो, वहां से नंगे पांव रातों को भागे हों, गिरते पड़ते कहां मां छूट गई, कहां पिता छूट गए, कहां हवेलियां छूट गईं, फिर यहाँ आके जिन लोगों ने बनाया है तो उन लोगों को जब वो देखते हैं तो फिर अपने अपनी रचना में कहते हैं कि तुम्हारे पास जितना है उतना तो हम छोड़ा है, है ना, मुनव्वर राणा ने लिखा। तो ये जो मनोवैज्ञानिक अध्ययन साहित्यकार का जो उन किताबों में हुआ, जिन आलोचनाओं में हुआ, इसमें बहुत सी चीजें थी, क्योंकि फ्रायड का मनोविज्ञान हमारा देश पढ़ता है, भारतीय मनोविज्ञान हमारे यहाँ पढ़ाते बहुत कम है। तो विदेशों ने हमारी बुद्धि को हर लिया, हमने फ्रायड को तो मनोवैज्ञानिक माना, कृष्ण को मनोवैज्ञानिक नहीं माना, राम को मनोविज्ञान नहीं मनोवैज्ञानिक नहीं माना, तुलसी को मनोवैज्ञानिक नहीं माना, है ना। तो हमने फ्रायड को मनोवैज्ञानिक मान लिया, हमने अपने पूर्वजों को, अपने महापुरुषों को, अपने वैज्ञानिकों को मनोवैज्ञानिक नहीं माना है। जो सूक्ष्म से सूक्ष्म मन की छोटी से छोटी बात को भी जो अपनी अपनी रचना में लिख गए, ईशन नार हृदय गति जानी। देखिए तुलसी क्या लिखता है, तुलसी लिखता है कि ईशन नार हृदय गति जानी, स्त्री के हृदय की गति ईश्वर भी नहीं जानता। ये लिखने वाला आदमी हमारे यहाँ इसको मनोविज्ञान नहीं मानता। हम तुलसी को मनोवैज्ञानिक नहीं कहते, हम फ्रायड को कहते हैं, जो कि सिर्फ एक एक बहुत छोटी सी चीजों पर जो उलझा रह गया। खैर, यहाँ ये विषय फ्रायड की आलोचना का नहीं है। <laughs> तो मेरा कहना यह था कि लेखक और कवि के अंतर मन में भी जो व्यथाएं, जो उनकी कुंठित वासनाएं, हीनता, क्षतिपूर्ति, नफा, नुकसान, गरीबी, आलोचना, आ, उसके ऊपर हुआ अत्याचार, उसके साथ किया गया भेदभाव वगैरह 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 वगैरह, जीने की वासना, मरने की वासना, अंतर मन की कमजोरी, शारीरिक कमजोरी, मन की जिन परिस्थितियों से भी लेखक खड़ा हुआ, चाहे अनचाहे वह उसके लेखन में आ जाता है।
जैसे कि एक शेर कहता है कि हम तो कागज़ पर दिल की शिकायतें लिखते हैं और आप कहते हैं कि बहुत अच्छा लिखते हैं। तो ये दिल की शिकायतें ही लिखने वाला जितना जिससे दिल का मन जुड़ जाता है। कहानी ही ऐसी नहीं, वाकया ही ऐसा है। कहानी ही ऐसी नहीं, वाकया ही ऐसा है। ऐसा लिखा ही नहीं, हुआ भी ऐसा है। तो जिस रचना के साथ आप रचनाकार की मन स्थिति में पहुँच जाते हैं और उसके मनोवैज्ञानिक पक्ष को उसके अंतश्चेतना मनोवैज्ञानिक अथवा अंतश्चेतनावादी आलोचना होने लगी। इसमें कुछ चीज़ें बहुत पीछे छूट गई, जैसे कि इस लिखने में, इस आलोचना में नैतिकता छूट गई, वो साहित्य है कि नहीं है, वह लोक साहित्य है कि नहीं, ये नहीं है, छूट गया, वह व्यक्तिगत ज़्यादा होने लगा। और वैसे देखा जाए तो तुलसी ने भी कहा था कि स्वांत है तुल, स्वांत सुखाय तुलसी गाथा, है ना? तो स्वांत सुखाय लिखने की वजह से यह जो आलोचना का यह जो पक्ष रहा, अंतश्चेतनावादी या मनोवैज्ञानिक जो पक्ष रहा, यह बहुत ही एक तरह से निजी होता गया और इसमें बहुत ज़्यादा मोरालिटी नहीं रही, इसमें बहुत ज़्यादा इस खेल के कोई नियम नहीं रहे कि नहीं आप ये शब्द नहीं प्रयोग कर सकते, ये आप शब्द नहीं प्रयोग कर सकते, है ना? ये आप उन शब्दों के प्रयोग के लिए साहित्यकार ने छूट ली, कुछ रचनाओं का, कुछ घटनाओं का वर्णन करने में छूट ली। खुशवंत खुशवंत सिंह, मृदुला गर्ग, अमृता प्रीतम, कृष्णचंद्र, मंटो, है, कमलेश्वर, राजेंद्र यादव, दुष्यंत, इन सब लोगों ने क्या किया? इन सब लोगों ने छूट लेना शुरू किया। जो शब्द लिखना है तो लिखना है, जो लिखना है तो लिखना है। जिन शब्दों को पहले हमारा जो नैतिकतावादी साहित्यकार था लिखने से गुरेज करता था, उन शब्दों को इन्होंने लिखा, अपनी कहानी में लिखा, अपने साहित्य में लिखा और भरपूर लिखा। कहाँ तो तय था चिरागा हर घर के लिए, कांच मयस्सर नहीं है शहर के लिए, खूब लिखा।
सिर्फ़ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है ये सूरत बदलनी चाहिए। आज ये दीवार पत्थरों की तरह हिलने लगी। तो खूब लिखा उन्होंने, प्रतीक बना के लिखा। तो इसमें आदर्शवादिता, यानी जो बहुत बड़ी एक आइडियलिस्टिक थ्योरी थी, नैतिकता, जो मोरलिटी साहित्यकार को रोकती थी कि नहीं, हम जो समाज के लिए लिखेंगे वो बहुत अच्छा लिखेंगे। आदर्श प्रस्तुतिकरण पहले हमारे यहाँ साहित्यकार ने अपना धर्म माना है, आदर्श की स्थापना। आप हिंदी फ़िल्में देखिए, आज तक वही पागलपन चल रहा है, कुछ अब बदल गया है। खूब मार धाड़ ठू ठा ठे के बाद भी अंत में सत्यमेव जयते। अरे भाई, जो अब तक चल रहा था, फिर असत्य की इतनी जीत क्यों हुई? सत्यमेव जयते इतनी देर क्यों हुआ? तो ये भी एक निरर्थक वितंडावाद था। तो इसमें क्या हुआ कि आप किसी मौलिकता को, किसी नैतिकता को अनैतिकता के इतने बड़े आवरण में लपेट के क्यों प्रस्तुत कर रहे हो कि नैतिकता तक पहुँचने के लिए अनैतिकता के इतने छिलके उतारने पड़े? एक अनैतिक, दो अनैतिक, चार अनैतिक और सौ, दो सौ अनैतिक उतारने के बाद तब जाके अंदर में नैतिकता मिली। ये एक गलत परंपरा रही। तो इस आलोचना में जिसमें कि ये लोग आए मनोवैज्ञानिक और अंतश्चेतनावादी, जो मैंने अभी आपको नाम गिनाए, राजेंद्र यादव का बहुत बड़ा योगदान है। रामविलास शर्मा ने फिर बहुत खुल के लिखा। रामविलास शर्मा ने बहुत खुल के लिखा, मतलब फिर भी बहुत विशुद्ध शब्दों में लिखा, उन्होंने कहीं अपनी नैतिकता का हनन नहीं किया। लेकिन उसके बाद के दौर के लोगों ने, तेजेंद्र शर्मा खूब लिखते हैं, कुमकुम बेदी, कुमकुम सुषुम बेदी बहुत लिखती हैं, इन्होंने फिर बहुत लिखा, अपने मनोविज्ञान के साथ ही अपना साहित्य रच दिया। तो ये हुआ मनोवैज्ञानिकता और मनोविश मनोविश्लेषण जिसमें ज्यादा हुआ, उसमें ये आलोचनाएँ आती हैं। इसमें आ, किसी ने नदी के द्वीप पढ़ी हो या शेखर एक जीवनी पढ़ी हो, पता ही है किसने नदी के द्वीप किसने पढ़ा है, शेखर एक जीवनी किसने पढ़ा है, हैं? तो इसमें इन लोगों ने अपने मन के संबंधों को जो इन्होंने जिया जैसा लिखा, सरला शर्मा जी ने पढ़ा है कुछ शेखर एक द्वीप, नदी के द्वीप, बहुत अच्छा। तो ये जो है अज्ञेय, नगेंद्र, देवराज की भी जो समीक्षा है, ये मनोविश्लेषणात्मक समीक्षा हुई, जिसमें कि साइकोलॉजिकल बहुत इसमें अध्ययन हुआ है। त्रिशंकु का, ये अज्ञेय का त्रिशंकु, आत्मेन आत्मनेपद, नगेंद्र का रस सिद्धांत, पंत काव्य काव्य का मूल्यांकन, देवराज का साहित्य का मनोवैज्ञानिक अध्ययन, ये जो ग्रंथ हैं ये इस प्रवृत्ति के हैं। फिर बहुत सारा ऐतिहासिक और सांस्कृतिक आलोचना के ग्रंथ हुए, जिसमें फिर कबीर के, आ, संस्कृत के, पाली के, प्राकृत के, अपभ्रंश के, इन लोगों, इन ग्रंथों की बहुत सी आलोचनाएँ की गई। और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने जो ऐतिहासिक और सांस्कृतिक आलोचना का एक ग्रंथ लिखा था, हिंदी साहित्य की भूमिका नाम का, और वो अपने आप में एक बहुत बड़ा ग्रंथ है, जिसमें कि सामाजिक, सांस्कृतिक, जातीय सातत्य, निरंतरता को देखना आवश्यक है। और फिर जातीय परंपरा, इस जातीय परंपरा का शब्द जो है, ये जातीय बोध शब्द अज्ञेय ने भी प्रयोग किया है। जो आचार्य द्विवेदी ने जातीय परंपरा या सांस्कृतिक विरासत शब्द का प्रयोग किया था, जिसमें कि हम राष्ट्रवाद भी ला सकते हैं, राष्ट्रबोध भी ला सकते हैं, अपने जीवन की परंपराएँ, अपने इतिहास की भी चर्चा कर सकते हैं। तो इनके लिए आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने शब्द प्रयोग किया था जातीय परंपरा या सांस्कृतिक विरासत। इस राष्ट्रबोध को अज्ञेय ने जातीय बोध का नाम भी दिया। ये जाति यहाँ कास्ट नहीं है, नॉट बी कंफ्यूज, किसी संशय में मत पड़िएगा। ये जातीय शब्द कास्ट नहीं है जो यहाँ साहित्य का प्रयोग कर रहा है, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे ऐसे ग्रंथ लिखे गए जिसमें कि हिंदी साहित्य के साथ हमारी प्राचीनता का जो घनिष्ठ संबंध था, मध्यकालीन बोध का स्वरूप और भारत के प्राचीन कला, विनोद, कालिदास की लालित्य योजना, ऐसी जो किताबें लिखी गई उस दौर में, इनमें हमारी ऐतिहासिक और सांस्कृतिक आलोचना का बहुत सुंदर विशद वर्णन मिलता है और द्विवेदी जी ने इसमें बहुत बड़ा काम किया। इसके बाद में उसी दौर में पंडित विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी हुए, आचार्य परशुराम चतुर्वेदी जी हुए, इन्होंने ग्रंथ लिखे भूषण ग्रंथावली और उत्तरी भारत की संत परंपरा। इन सब के साथ भी यही हुआ कि इन ग्रंथों में ये एक तरह से शोध प्रबंध रहे और इन शोध प्रबंधों में ऐतिहासिक सांस्कृतिक तत्वों का बहुत विवेचन हुआ, सूक्ष्म विवेचन हुआ, ठीक है, स्थूल भी हुआ और आंतरिक संगति, उसकी बुनावट, उसकी अर्थवत्ता, उसका संदेश प्रेषण, संप्रेषणीयता, ये बहुत सी चीजें जोड़ी गई। इसके साथ शास्त्रीय समीक्षा, शास्त्रीय समीक्षा में क्या हुआ कि शास्त्रीय समीक्षा द्विवेदी युग के बाद जो द्विवेदी युग में ही शास्त्रीय समीक्षा का विकास हो गया था। इसी को हम शास्त्रीय या सैद्धांतिक या क्लासिकल क्रिटिसिज्म कह सकते हैं। तो इसको कुछ लोगों ने तो माना है कि नहीं, जब रीतिकालीन ग्रंथों की जो परंपरा थी उसमें जो विवेचनापूर्ण लक्षण ग्रंथ लिखे गए और कुछ ने संस्कृत पाश्चात्य ग्रंथों के दोनों ही ग्रंथों से जो दोनों ही ग्रंथों से जो कुछ कुछ लिया और उसमें उन्होंने विवेचना की, तो वो जो है नए सिद्धांत बन गए। तो शुक्ल जी ने उसके बाद में इसको जो नवीन ग्रंथ जो शुक्ल जी के युग में ज़्यादा नहीं लिखे गए, लेकिन जो प्राचीन और भारतीय ग्रंथ दोनों के जो अनुवाद हुए और उन अनुवादों के आधार पर पाश्चात्य फ्रेंच, जर्मन, रशियन ग्रंथों का अनुवाद होना शुरू हो गया था, स्पेनिश का अनुवाद होना शुरू हो गया था, हैं, और चाइनीज का अनुवाद होना शुरू हुआ। चाइनीज का थोड़ा बाद में हुआ आ, इनके रांगेय राघव के जाने के बाद से बौद्ध ग्रंथों के त्रिपिटक वगैरह के उसके। लेकिन उससे पहले जो काव्यादर्श थे, दंडी, काव्यालंकार सूत्र वामन ने लिखा, ध्वन्यानुलोक आनंदवर्धन ने, वक्रोक्ति जीवितम कुंतक ने, काव्य मम्मट ने, तो ये सब क्या थे, अरस्तु के पोएटिक्स, ये सब लांजालेंस का आंदा सबलाइम और होरोस का आर्स पोएटिका, तो ये अनुवाद जब होने लगे तो इससे दो धाराएं, दो धाराएं क्या कहूं मैं इसको, ये कहूं कि थोड़ी समझ विकसित होने लगी। समझ, जैसे पहले आप किसी चीज को अंधेरे में देख रहे हैं तो आप अपने मन से जो आपको समझ में आ रहा है आप उसे छू के समझने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आप लाइट जला दें, रोशनी हो जाए, तो फिर आपको साफ साफ दिखने लगेगा। जब आपको साफ साफ दिखने लगेगा तो आपके पास दो चीज हो जाती हैं। आप कहते हो कि अजय मैं तो ये समझ रहा था या मैं तो ये समझ रही थी, किंतु अब ये मैं देख रही हूं या देख रहा हूं। तो दो विकसित हुए आपके पास दिमाग, दो दृष्टियां विकसित हुई। तो इस रूप में इस समन्वित दृष्टि के साथ जो ग्रंथ लिखे गए, जैसे रामकुमार वर्मा ने लिखा साहित्य शास्त्र, भगीरथ मिश्र ने लिखा काव्य शास्त्र, सीताराम चतुर्वेदी ने लिखा समीक्षा शास्त्र, नंद दुलारे वाजपेयी ने नया साहित्य नए प्रश्न, और इस तरह से पाश्चात्य काव्य शास्त्र लिखा डॉक्टर केशरी नारायण शुक्ल जी ने, रोमांटिक साहित्य शास्त्र लिखा देवराज उपाध्याय जी ने, पाश्चात्य साहित्य आलोचना और हिंदी पर उसका प्रभाव लिखा रविंद्र साहेब वर्मा जी ने, और इन सब के साथ साथ आचार्य आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो कुछ भी लिखा, यानी काव्य शास्त्रीय ग्रंथों का जैसा गंभीर तात्विक मर्मग्राही विश्लेषण संश्लिष्ट विवेचन जितनी समीक्षात्मक आधार पर उन्होंने किया, उसका पूर्ति नहीं हो पाई इतनी सारी समीक्षाएं के बाद भी, ठीक है, उसका तात्विक विवेचन नहीं हो पाया जितना आचार्य शुक्ल जी कर चुके।
ठीक है, तो लेकिन फिर भी ये एक परंपरा बढ़ी और परंपरा साहित्यकार का यही धर्म होता है कि परंपरा आगे बढ़े, इसमें और आगे चले लोग, थोड़ा और खुलने लगे, खुलने लगे तो फिर शोध होने लगा, अन्वेषण होने लगा, अनुसंधान हुआ कि भाई ऐसा क्यों लिखा गया, अनुसंधान हुआ तो जो इतिहास लिखा हुआ है किसी ऐतिहासिक ग्रंथ में, उस इतिहास की खोजबीन हुई, उसके ऊपर अनुसंधान हुआ कि स्कंद गुप्त के मुंह से ये संवाद क्यों कहलवाया, राजा हरिश्चंद्र के मुंह से ये संवाद क्यों कहलवाया, कर्ण ने ऐसा क्यों कहा, धर्मराज ने ऐसा क्यों कहा, क्या राम ने ऐसा कहा कि नहीं कहा, राम ने शंबूक वध किया था कि नहीं किया था, बाली वध किया था कि नहीं किया था, सीता का हरण हुआ था कि नहीं हुआ था, सीता राम की पुत्री थी कि नहीं थी, रावण क्षमा करें, सीता रावण की पुत्री थी कि नहीं थी। तो इस तरह की जो आलोचनाएं और जो ग्रंथ लिखने लिखे जाने लगे, उन ग्रंथों में फिर बहुत आगे कुछ लिखा गया और उसमें फिर शोध प्रबंध जैसी शैली आने लगी। और ये शुरू हुआ लेखन प्रकाशन, डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थवाल ने लिखा निर्गुण संप्रदाय, और उसके बाद लिखा हिंदी काव्यशास्त्र का विकास रम, राम रमाशंकर शुक्ल रसाल जी ने, फिर बलदेव प्रसाद मिश्र जी ने तुलसी दर्शन लिखा, माता प्रसाद गुप्त जी ने तुलसीदास लिखा, लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने आधुनिक हिंदी साहित्य लिखा, श्री कृष्ण लाल ने आधुनिक हिंदी साहित्य का विकास लिखा, जगन्नाथ प्रसाद शर्मा जी ने प्रसाद के नाटकों का शास्त्रीय अध्ययन लिखा, दीनदयाल गुप्त जी ने अष्टछाप और बल्लभ संप्रदाय के ऊपर बहुत बहुत लिखा। ये अपने आप में एक बहुत प्रामाणिक किताब मानी जाती है वल्लभ संप्रदाय में और अष्टछाप के कवियों के ऊपर। आज कभी भी, आज भी जब कहीं अष्टछाप के कवियों का साहित्य और उनका दैनिक उस उनका भारत भूमि पर प्रभाव या ब्रज क्षेत्र पर प्रभाव या साहित्य रचना पर प्रभाव होता है, तो दीनदयाल गुप्त जी का वो ग्रंथ अष्टछाप और वल्लभ संप्रदाय आज भी एक बहुत प्रमाणिक पुस्तक मानी जाती है। कामिल बुल्के को तो हम आज भी पूजते हैं। रामकथा उत्पत्ति और विकास अपने आप में एक लीजेंड किताब है, एक कालजयी पुस्तक है कामिल बुल्के की। और आपको जान के आश्चर्य होगा कि कामिल बुल्के हमारे भारतीय नहीं थे, बाहर से आए थे, यहाँ डाल्टनगंज में रहते थे, अध्यापक थे, पढ़ाते थे। उन्होंने हिंदी अंग्रेजी का सबसे प्रामाणिक शब्दकोश फादर कामिल बुल्के का है। फिर वो यहीं के होके रह गए। रामकथा रामकथा के उन्होंने ऊपर पीएचडी की और फिर वो यहीं के होके रह गए। तो ऐसा हमारे देश का साहित्यिक अवदान भी है, है ना। सैकड़ों शोध ग्रंथ लिखे गए, सैकड़ों शोध प्रबंध तैयार हुए जो कि आज तक चल रहे हैं। आज भी बहुत से लोग इसी तरह के शोध प्रबंध और इस तरह की आलोचना कर रहे हैं हर साल। बल्कि मैं तो अगर मेरी बात गलत न हो तो मैं तो कहूँगा कि अगर मैं कुल एक हज़ार ग्रंथ शोध प्रबंध के लिखे जा रहे हैं आज हिंदी में, पूरे भारत और विश्व के विश्वविद्यालयों में तो उन एक हज़ार में 900 सिर्फ़ आलोचना के ही हैं। नया कुछ नहीं लिखा जा रहा है। पूरे पुराने की आलोचना ही हो रही है। बस इसमें और थोड़ा सा आगे हम जाएँगे, एक मिनट में, दो मिनट में और, कि प्रगतिवादी और मार्क्सवादी आलोचना, ये अपने नाम से ही बिल्कुल स्पष्ट है। 1936 में जब प्रेमचंद के आसपास में उनके जाने के समय में प्रेमचंद, ये प्रगतिशील लेखक संघ जो बना और ये प्रथम अधिवेशन हुआ, जिसमें प्रेमचंद ने अध्यक्षता की थी और उसमें उन्होंने नए उद्देश्य, नई कसौटियाँ, नए संदर्भ, इन नई दृष्टियों पर एक बहुत विस्तृत प्रकाश डाला था और इसी दृष्टि से नया प्रगतिशील लेखन और उनका मूल्यांकन शुरू हुआ। शोषक और शोषित मैं समझता हूँ, इसके बारे में मैं कई बार अपनी पुरानी कक्षाओं में भी बता चुका हूँ कि शोषक और शोषित, साम्यवाद की स्थापना, ये सब जो चीज़ें आने लगी ये जो नए शब्द आप जब साहित्य में जब से पढ़ने लगे, जैसे कि क्या शोषण, शोषित, प्रगतिवाद प्रतिशोध और ये नवोन्मेष उदारवाद और प्रतिकार गरीब की ताकत, ये जो सामाजिक परिवर्तन, क्रांति, ये जब से ये जो शब्द आने लगे, तब से मान लीजिए कि ये प्रगतिवाद जैसा ये कुछ शुरू हुआ। इस दौर में बहुत लोगों ने लिखा। इस दौर के सबसे प्रमुख लेखक, सबसे प्रमुख लेखक अगर आप नाम लेना चाहें तो इस दौर में दो लेखकों का आप नाम याद रखिएगा। रामविलास शर्मा ने बहुत कुछ लिखा और प्रोफेसर रामविलास शर्मा और शिवदान सिंह चौहान, प्रकाश चंद्र गुप्त, ये तीन लेखकों ने बहुत कुछ लिखा। शिवदान सिंह चौहान ने प्रगतिवाद, साहित्य की परख, आलोचना के मान, साहित्य की समस्याएँ, साहित्य अनुशीलन और प्रकाश चंद्र गुप्त ने हिंदी साहित्य, आधुनिक हिंदी साहित्य हिंदी साहित्य की जनवादी परंपरा और रामविलास शर्मा ने तो इतना लिखा है, इतना लिखा है कि अगर पूरा का पूरा दिन अगर रामविलास शर्मा जी के ऊपर आप बोलना चाहें तो आप बुलवा सकते हैं। प्रगति की परंपरा, प्रगतिशील साहित्य की समस्याएँ, आस्था और सौंदर्य। और मैं आपको एक चीज बताऊं, मेरे एक मित्र हैं डॉक्टर ऋषिकेश राय, कलकत्ता कलकत्ता में जो टी बोर्ड ऑफ इंडिया है उसमें डिप्यूटी डायरेक्टर हैं, उपनिदेशक हैं। उन्होंने तो अपनी डीलिट की है रामविलास शर्मा के ऊपर। सोचिए, अब जिस एक व्यक्ति के लेखन के ऊपर डीलिट की जा सकती हो तो सोचिए उस व्यक्ति का कितना बड़ा लेखन संसार होगा।
ठीक है, तो रामविलास शर्मा जी ने जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की लोक मंगल की भावना है उसको प्रगतिशील साहित्य आलोचना के केंद्र में रखकर पूरी की पूरी एक परंपरा का मूल्यांकन किया है और यह मूल्यांकन हिंदी की प्रगतिशील आलोचना का श्रेष्ठतम उदाहरण है। और आगे चल के इसी को कोई प्रगतिवादी कह देता है, इसी को कोई मार्क्सवादी कह देता है, ये सब अलग चीज है। अब इसके बाद स्वतंत्रता के बाद में जो आलोचना है वो सब आप लोगों के सामने है, इसमें कुछ ऐसा विशेष नहीं है। सर्जनात्मक साहित्य बहुत लिखा गया, कई तरह का परिवर्तन हुआ, देश आजाद हुआ, लेखक साहित्यकारों की भावभूमि में बदलाव आया, हृदय में बदलाव आया, उनके विचारों में बदलाव आया, प्रगति आई, मशीनें आई। उस समय का जो साहित्यकार था,
प्रिय विद्यार्थियों, किसी तकनीकी कारण के पर वजह से राजीव सर वापस से मीटिंग से लेफ्ट आउट हो गए हैं, तो आप लोगों सर जब तक जुड़ते हैं आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग अपने प्रश्न वगैरह जो है चैट बॉक्स में लिख दें, जो भी आपके मन में प्रश्न हो इस व्याख्यान से संबंधी वो अपने प्रश्न द्वंद्व इस चैट बॉक्स के माध्यम से लिख करके सर से पूछ सकते हैं, क्योंकि समय लगातार बढ़ता जा रहा है और आपके प्रश्न फिर धीरे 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 आना शुरू हो जाते हैं। सर के व्याख्यान के बाद थोड़ा सा समय लंबा खींच जाता है, तो इससे आपको भी दिक्कत होती है, सर को भी दिक्कत होती है। इस वजह से कि अब तक के व्याख्यान से संबंधित जो भी आपके प्रश्न हो वो कृपया आप लोग चैट बॉक्स के माध्यम से लगातार लिखते रहें, ताकि सर के व्याख्यान समाप्त होने के तुरंत बाद आप सभी को प्रश्न में सर तक पहुंचाने का कार्य करूँ। तब तक आप लोग लाइन पर बने रहे। कुछ तकनीकी दिक्कत हुई है इसलिए सर लेफ्ट आउट हो गए हैं। बस एक मिनटों में सर वापस से जुड़ते हैं, अपने व्याख्यान को फिर समापन की ओर लेकर जाएंगे।
क्षमा करें, मैं कैसे पता नहीं आ, मीटिंग से मेरी टूट गई टूट गई थी।
को, जी जी कोई दिक्कत नहीं सर, आप आप, आप सर
हाँ, मैं मैं कहाँ बोला, मुझे लगा कि विद्यार्थियों ने अब कान बंद कर लिए हैं कि छोड़ो सर अब जाओ घर जाने दो।
<laughs> नहीं सर, नहीं सर, लगातार बने हुए हैं विद्यार्थी।
<laughs> अच्छा अच्छा, तो आ, इस दौर में जो स्वतंत्रता के बाद की, जिसको कि हम स्वतंत्रोत्तर Hindi Aalochna कहते हैं, तो ये तो अपने आप में एक बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ, मूल्यांकन बदला, जो मान मूल्यों की जो आवश्यकता थी वो बदले, देखने वाली आंख भी बदली, जिसको देख रहे हैं वो वो भी बदले, चेहरे बदले, देश का परिवेश बदला। और अधिकांश जो रामविलास शर्मा जी का जो आलोचना साहित्य था वो प्रकाशित हुआ स्वतंत्रता के बाद, लिखा गया अधिकांश पहले, लेकिन प्रकाशित वो काफी कुछ स्वतंत्रता के बाद में हुआ। तो इस वजह से क्या हुआ कि जो राम, जो आचार्य, क्या नाम प्रोफेसर रामविलास शर्मा जी की जो आलोचना का जो स्वर था, वो क्योंकि प्रकाशन हुआ सैतालीस के बाद, पचास के बाद में तो आलोचना के रूप में वह आलोचना साहित्य विधा की मुख्य धारा, मुख्य प्रेरणा बन गया रामविलास शर्मा का साहित्य। उनकी जो आलोचना की पुस्तकें थी, उनमें जो दृष्टि थी, फिर वो आलोचकों ने उसको मानक मान लिया, उसको स्टैंडर्ड मान लिया। तो और अपने आप में आस्था और सौंदर्य जो पुस्तक है, उनकी बड़ी विलक्षण पुस्तक है कि उसमें उन्होंने ये, उसमें आ, ये सिद्ध हुआ है कि वो सिर्फ़ मार्क्सवादी आलोचक नहीं है, मार्क्सवादी समीक्षक नहीं है, उनके ऊपर ठप्पा बिल्कुल गलत है कि वो मार्क्सवादी समीक्षक हैं। वो एक तरह से बहुत यथार्थवादी उनकी आलोचना है, ठीक है। सौंदर्य की जो वस्तुगत सत्ता है, जो सामाजिक विकास होता है, उनका जो निबंध है, पढ़िए, अद्भुत निबंध है। सौंदर्य की जो व्याख्या की है ना, जो सौंदर्य को व्यक्ति और विषय नहीं माना है उन्होंने उन्होंने उसमें संयुक्त रूप से दोनों को स्वीकार किया है, समझ रहे हैं? तो उसलिए आलोचना का जो मानक बना वो आज के दौर में, यानी स्वतंत्रता के बाद के दौर में आ, इनका रामविलास शर्मा जी के बाद का, और फिर उन्होंने निराला दो भागों में निराला की साहित्य साधना लिखी, अद्भुत किताबें हैं, कलात्मकता, सजी, सजगता, जो शब्द शैली जो उसमें है, उत्कृष्ट रचनाएँ हैं निरा की, निराला की साहित्य साधना भाग एक और भाग दो। तो इसमें निराला की पूरी की पूरी जो साहित्य रचना, साहित्य संसार है, उसको उन्होंने एक पक्ष में लिया है और उसके साथ बिल्कुल शुद्ध विचारात्मकता और उस विचारात्मक विचारात्मकता के साथ कलात्मकता और उन सबको फिर विश्लेषण करते हुए एक पूर्णता के साथ जोड़ने की जो सार्थक कोशिश की है, रचना के वस्तु और रूप को जो समान महत्व प्रदान किया है रामविलास जी ने, ये अद्भुत प्रयास, सफल प्रयास उन्होंने हिंद भारतीय आलोचना पद्धति को दिया है। फिर बाद में तो आप लोग जानते ही हो, मुक्तिबोध को जानते हो, नामवर सिंह को जानते हो, इन लोगों ने जो लिखा अपने आप में बहुत आ, हाल ही की बात है। नामवर सिंह को तो अभी गए हुए मेरे ख्याल से लगभग एक साल साल भर के ही करीब हुआ है, बहुत लिखा है। नामवर सिंह के बारे में एक विशेष चीज यह है कि वो अपनी एक शैली के उस्ताद थे, वो लिखते बहुत कम थे, बोलते जाते थे, लिखना उन्होंने बहुत कम किया। नामवर सिंह का बोलना ही आलोचना बन गया। ये अपने आप में एक विलक्षण उदाहरण है कि व्यक्ति जो बोल रहा है वो किताब बन गई।
छायावाद पुस्तक में उन्होंने काव्यधारी इसका काव्यधारा का आलोचना की और दूसरी परंपरा की खोज में उन्होंने रामविलास क्या नाम आचार्य शुक्ल और हजारी प्रसाद द्विवेदी, इन दोनों को आमने सामने रखा दूसरी परंपरा की खोज में। तो फिर ये, फिर उसके आगे भी, भी आगे गए, फिर वाद विवाद संवाद किया, फिर वाद विवाद संवाद के साथ उन्होंने ये जो परंपरा विकसित की, ये उनकी अनोखी शैली है, वाद विवाद संवाद। आज की जो आलोचना में आप शायद इस बारे में नहीं जानते होंगे बच्चे लोग कि ये जो वाद विवाद संवाद जो शैली है, ये ये एक शैली का नाम है लिखने का, अपने आप को व्यक्त अभिव्यक्त करने का, वाद विवाद संवाद। क्यों? क्योंकि वाद विवाद संवाद शैली के नामवर सिंह अकेले इकलौते उस्ताद हैं। तो इस तरह से फिर ये बात बहुत आगे बढ़ती गई। वादे वादे जायते तत्वबोध, नामवर सिंह, नगेंद्र, विजयदेव नारायण शाही, ये विजयदेव नारायण शाही, अशोक वाजपेयी आप लोग सुनते हो, आईएएस रहे हैं, लेकिन आ, बहुत अच्छे आलोचक, बहुत अच्छे समालोचक रहे हैं, ठीक है। राजेंद्र यादव, ये सब आपस क्योंकि समकालीन रहे तो इन समकालीनों में आपस में संवाद बहुत होता रहा लेखन के माध्यम से, ठीक है। तो ये एक तरह से एक नया युग यहाँ, और 1943 में जो अज्ञेय ने तार सप्तक प्रकाशित किया, उसमें छायावाद और प्रगतिवाद दोनों के बीच में बहुत अच्छी चर्चा हुई, और अज्ञेय ने ये बताया कि दोनों की ही सीमाओं से मुक्त होने की बड़ी आवश्यकता है। तो ये आधुनिक बोध के साथ फिर हमारी रचना आगे चली, आलोचना आगे चली, और जिसमें कि अज्ञेय ने ये लिखा कि जो नई कविता है, जो नया साहित्य है, अगर मैं इसे कविता शब्द से अलग करूं कि जो नया साहित्य है उसका जो पाठक है उसका अपने प्रति उत्तरदायित्व बढ़ गया। ये पहली बार किसी ने कहा, अब तक पाठक का कोई उत्तरदायित्व नहीं माना जाता था। अज्ञेय ने पहली बार तार सप्तक में कहा कि जो नई कविता है उसका पाठक है, उस नई कविता का अपने और अपने पाठक के प्रति उत्तरदायित्व बढ़ गया है। इससे पहले तो क्या था, जो लिख दिया लिख दिया, ठीक है। तो इस तरह की जो चीजें चली, ये उत्तरदायित्वपूर्ण चीजें आने लगी, और शास्त्रीय आलोचकों से जो रवैया था उसका सहानुभूति तो था, लेकिन पूर्वाग्रह रहित नहीं था।
तो हमें अब आज के युग में हमें आलोचना में बहुत से लोग, अब पहले क्या था, इसका एक कारण है कि पहले बहुत कुछ पूर्वाग्रह ग्रसित होता था। क्यों होता था कि वही दस पाँच प्रकाशक होते थे बड़े बड़े प्रकाशक होते थे बड़े बड़े मीडिया हाउस होते थे, वही जो चाहा, सो जिसने चाहा वो लिख दिया, वही प्रकाशित हो गया, वही किताब बन गई, वही विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम में लग गई, वही पढ़ा जा रहा है। लेकिन आज के दौर में, आज के दौर में फेसबुक हो गई, व्हाट्सएप हो गई, इंटरनेट हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, सब कुछ हो गया, हर आदमी आलोचक है, हर आदमी लिख रहा है, हर आदमी कवि है, हर आदमी लेखक है। तो अब किसी की बपौती नहीं रही। तभी तो किसी ने कहा कि तुमसे पहले जो शख्स यहाँ तख्त नशी था, तुमसे पहले जो शख्स यहाँ तख्त नशी था, उसको भी खुदा होने का बहुत यकीन था। सवाल यह नहीं है, सवाल यह प्रश्न नहीं है कि उसने देखा क्या है। आलोचक के लिए मैं कहता हूँ, प्रश्न नहीं है कि उसने देखा क्या है, प्रश्न यह है कि कहेगा क्या। तो आलोचक जो हमारे पहले पूर्वाग्रह से ग्रसित भी आलोचक हुए हैं, उसमें चर्चा में ज़्यादा नहीं जाऊँगा, लेकिन आलोचना अपने आप में एक बहुत ही आ, मानवीय प्रक्रिया है और इसमें तुलना भी है, इसमें क्रिटिसिज्म भी है, इसमें हम समाज का, व्यक्ति का, क्लासिकल का, सारी पद्धतियों को अपनाते हुए हम इसमें अध्ययन करते हैं और इस तरह से यह जो आलोचना है वही हमें ये बताती है कि हम इस साहित्य के साथ क्या करें, ये साहित्य हमारे किस उद्देश्य का है। फिर उस परंपरा में आप आगे बढ़ते जाएँगे तो फिर आपको आज तक आएँगे, रविन्द्रनाथ श्रीवास्तव मिलेंगे, शशि भूषण शीतांशु जी मिलेंगे, सुरेश कुमार जी मिलेंगे, और फिर बच्चन सिंह से लेके एक बहुत दीर्घ सुदीर्घ परंपरा है। मैं आपका वो पाठ्यक्रम देख रहा था, उसमें बहुत अच्छी इसके ऊपर चर्चा हुई है। मैनेजर पांडे हैं, इन सब के साथ आप पढ़ते चले जाइए और फिर आपको आलोचना समझ में आ जाएगी कि आलोचना कहाँ से कहाँ तक पहुँची है और जो इसकी वर्तमान स्थिति है, जिसमें रामविलास शर्मा को हम वर्तमान का ही मानेंगे, शिव कुमार मिश्र हैं, धनंजय वर्मा हैं, निर्मला जैन हैं, नंद किशोर नवल हैं, शंभुनाथ जी हैं कलकत्ता वाले, कर्ण सिंह चौहान हैं, मधुरेश हैं, खगेंद्र पाठ ठाकुर हैं, मैनेजर पांडे हैं, ये लोग जो अपनी, और फिर थोड़ा और आगे चलें, विश्वनाथ त्रिपाठी हैं, विश्वनाथ प्रसाद तिवारी हैं, ये दोनों में कंफ्यूज मत करना, ये दो अलग अलग आदमी हैं, विश्वनाथ त्रिपाठी, विश्वनाथ तिवारी, ये दोनों अलग अलग नाम हैं। एक विद्यानिवास मिश्र जी के शिष्य रहे हैं विश्वनाथ तिवारी जी, ठीक, त्रिपाठी जी, और पुरुषोत्तम अग्रवाल हैं, अजय तिवारी हैं, रेवती रमन हैं। तो ये लोग क्या है, ये अपने अपने ढंग से इस पूरी आलोचना पद्धति को एक समग्र दृष्टि से देखने वाले में फिर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपने ही मन से जान रहे हैं, मार्क्सवाद में फंस गए तो मार्क्सवाद से कभी नहीं निकल निकल सकते, आलोचना में फंस गए, मोदी विरोध में फंस गए तो मोदी के मोदी के बाहर नहीं निकल सकते, कांग्रेस विरोध में फंस गए तो कांग्रेस से बाहर नहीं निकल सकते। कुछ ऐसे लोग भी हैं, मैं ऐसे ऐसे प्रबुद्ध जनों से मेरा कुछ कहना नहीं है, मैं उन्हें आज प्रणाम करता हूँ, मेरे वो भी गुरु हैं, <laughs> मैं उनको भी गुरु मानता हूँ, ठीक है, उनको भी आप गुरु ही मानिए। जो अपने अपने कोकून में फंसे हुए हैं ना, उनको भी आप गुरु ही मानिए। वो अपनी मान्यताओं में जो उलझे हुए हैं उनको वहीं रहने दीजिए, उनको भी गुरु गुरु मानिए। तो ये क्या है कि अब लेखक का, पाठक का अपना अपना तेवर है, अपनी अपनी मर्जी है, जिसको जो अच्छा लगता है उसको पढ़ता है, जिसको अच्छा लगता है वो उसको सुनता है। अब कोई किसी की बपौती नहीं है, अब कोई किसी की बपौती नहीं है, इसीलिए आलोचना भी अब किसी की बपौती नहीं रह गई है। आलोचना भी किस, क्यों अभिषेक जी, आलोचना भी अब किसी की बपौती नहीं रह गई है। अभिषेक आलोचक है, रावत जी आलोचक हैं, रंजीत सिन्हा आलोचक हैं, पंकज शाह आलोचक हैं, सब सब आलोचक हैं, हर कोई आलोचक है। तो अब देखा जाए तो अब आलोचक एक तरह से सही समीक्षक अब हुआ है। क्यों? क्योंकि आप किसी को भी भरमा नहीं सकते, सबके पास वही प्रौद्योगिकी है। गूगल तुम्हारे पास तो गूगल मेरे पास भी है। पहले क्या था कि जो जो नामवर सिंह ने लिख दिया सिर्फ वाणी प्रकाशन से वही छपेगा, वाणी वाले सुनेंगे तो मुझे काम देना बंद कर देंगे, हैं, और नामवर सिंह तो चले गए, अब मुझसे क्या नाराज होंगे। <laughs> तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अब कोई किसी की बपौती नहीं है, आलोचना भी किसी की बपौती नहीं है। तो अब ये क्या है कि आलोचना का ये जो पूरा सफरनामा मैंने आपको बहुत जल्दी जल्दी ये यात्रा कराई है, ये पूरा सफर जो है आरंभ से लेके आज तक पहुंच, अगर मैं दो शब्दों में कहना चाहूं तो आप इसे ये जानिए कि सैद्धांतिकता और शास्त्र निष्ठता से गुजरती हुई भगीरथी आलोचना की यात्रा अब कहाँ पहुंच गई? ये उत्तरोत्तर उन्मुक्त हुई, उत्कंठ हुई, जगह जगह फैली, पत्थर, झरनों, तमाम दुनिया भर की छोटी छोटी नदी, नाले, प्रवाह, प्रपात, वात, नाले, झील, सरोवरों को अपने अंदर समाहित करती हुई, सर्जनात्मकता के तटों के बीच से गुजरती हुई ये आज जहां पहुंची है वह हमारे सामने आलोचना का दहाड़ता संसार है, महासागर है।
आज आलोचना एक धारा नहीं है, आज आलोचना एक महासागर है। अगर आलोचना ने इतनी लंबी यात्रा न की होती तो आलोचना कुछ कठमुल्लापन के बीच में बंध के रह गई होती, आलोचना के ऊपर एक ठप्पा लगा होता। पर आज आलोचना देसी विदेशी संदर्भ, प्रगति के संदर्भ, जितने संदर्भों से जुड़ी हुई है, आज की आलोचना तुरंत आदमी गूगल पर जाके चेक करता है कि क्या कहा गया है। मैं अगर कोई बात कहूंगा, आप लोग सुन रहे हैं, रिकॉर्डिंग में हैं, आपको किसी बात से संशय होगा, आप तुरंत गूगल चेक करोगे कि सर ने गलत तो नहीं कहा। हो सकता है मैं कभी किसी भावावेश में, हो सकता है मेरी भी कोई, मैं कोई ऐसी इतना भगवान कालिदास की तरह कोई स्मरणशील थोड़ी वो सारी बातें आपको सही ही बताऊंगा, कोई माँ सरस्वती का वरदान थोड़ी है मुझे प्राप्त, ठीक है ना। हो सकता है कोई चीज कोई बताते बताते कुछ गलत भी हो, तो मैं आप सबको, अपने सभी छात्रों को, सभी शिष्यों को गुरु मानते हुए प्रणाम करता हूं कि हे गुरुजन, आपने मुझे अवसर दिया आज गुरु पूर्णिमा के दिन, अगर मुझसे कोई भूल हुई हो तो मुझे क्षमा करें और आलोचक की दृष्टि से इसको देखें, रचना में और रचनाकार में अंत प्रवेश करें, रचना मूल्यों को टटोलें, उस परिस्थिति को टटोलें जिसमें वो रचना लिखी गई है। क्यों? क्योंकि किसी का एक शेर है कि कुछ ना कोई ना कोई तो मजबूरियां रही होंगी, वरना कोई शौकिया बेवफा नहीं होता। तो जो लिखा गया है उसके पीछे का भी एक पूरा का पूरा भाव संसार है। एक रचना लिखने के समय आदमी को तपना पड़ता है, लिखने का तब कोई प्रक्रिया शुरू होती है। तो रचना मूल्यों को टटोलने की जो उत्सुकता पाठक में होती है और वो जो उसको जानने की अभिलाषा होती है कि ये क्यों लिखा गया, ये जो घनिष्ठ रिश्ता कायम होता है उत्कंठा के बीच और लिखने के बीच, इसका नाम आलोचना है। मैं आप सभी को प्रणाम करता हुआ बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि आपने ये सुअवसर मुझे इतने पावन अवसर के दिन उपलब्ध हुआ कि मैं अपने मन की बात कुछ कह सका। अभिषेक जी का और सभी गुरुओं का और मेरे सभी बीस बाईस शिष्य जो मेरे गुरु ही हैं, उन सबको प्रणाम करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत अच्छा लगा आपकी आलोचना के संबंध में सुन करके। आ, सर मैं प्रश्न रखूं उससे पहले एक दो एक बात मैं जोड़ना चाहूंगा, जोड़ना क्या आपने बस एक द्वंद जैसा है उसे मैं रखना चाहूंगा, क्योंकि साहित्य में आलोचना ठीक है सर अपनी जगह, मैं उसके इतिहास में नहीं जाऊंगा, पर हम देखते हैं कि आलोचना का उदय साहित्य में, हिंदी साहित्य में मुख्य तौर पर जब हम देखते हैं आया, तो वो एक विशेष एक नहीं बोलते हैं फोकस के साथ कि अच्छा आलोचना साहित्य में स्थान दे रहे हैं हम हिंदी साहित्य में, तो उसका उद्देश्य यह होना चाहिए। पर आज के समय में जब हम देखें आलोचना एक तरह से इतने बोलते हैं यूज टू हो गया है, मतलब टेकन फॉर ग्रांटेड। आप आलोचना में मतलब कुछ भी, कुछ काम धंधा नहीं है, एक पन्ना निकालिए और बहुत बेहतरीन।
<laughs>
आप प्रेमचंद को उठा के देख लीजिए, धर्मवीर भारती में इतने बड़े बड़े जो लेखक हुए उनके ऊपर भी एक तो वो वो एक आलोचना का एक तरह से अगर मैं कहूँ तो एक आपको डिमेरिट भी एक आज के समाज में देखने को मिलती है कि एक पन्ना उठाए आप जो इतने बड़े बड़े लेखक थे, अच्छा लिख दिया हाँ प्रेमचंद की सारी रचना तो एक समान होती है, उसको एक, एक आपकी एक आलोचना बन गई। दूसरी आलोचना आपने उठा, उसने उठाया कोई एक बहुत बड़े कालजयी लेखक पे आपने रख दिया, तो एक तरह से समाज में थोड़ा सा एक डिमेरिट भी फैलाने का कार्य कर रही है आज के समय में आलोचना। क्योंकि शुरुआत में जब हम देखते हैं भारतेंदु द्विवेदी से लेकर के जो प्रगतिवाद तक थोड़ी बेहतर हुई, उसके बाद से देखते हैं तो वो आज के दिन मतलब 2000 के बाद की अगर मैं कहूँ तब तक भी ठीक थी, चलिए अगर मुक्तिबोध के समय भी आलोचना ठीक थी, उसके बाद का ये जो समय जब हम देखते हैं 2000 के बाद से, तो एक तरह से आया कि मतलब आपको पास कुछ नहीं है आलोचना में लिख दो, तो ये एक आ गई है साहित्य में एक धारा जो देखने को आज के समय बहुत ज्यादा मिलती है।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल सही कह रहे हैं। जी बताइए, और कोई प्रश्न है तो लीजिए और आज आज के सत्र को समापन किया जाए।
जी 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 सर, प्रश्न वगैरह तो बिल्कुल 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 सर। आ, सर एक प्रश्न जो एक सरला शर्मा जी ने पूछा है कि नई समीक्षा का उद्देश्य क्या था, तो वो मैं पहले आपको समझ सकता हूँ। वो पूछ रहे हैं कि नई समीक्षा जो आलोचना के धरातल पर हम देखते हैं आधुनिकतावाद के दौर में आई नई आलोचना, तो उसका उद्देश्य क्या था, किस उद्देश्य से साहित्य में आई?
आ, नहीं देखिए, बहुत ही मैंने इसको लिया था विषय में, शायद आपने उत्तर मिल चुका होगा, फिर भी क्योंकि प्रश्न के रूप में आया, क्योंकि आपने जब ये प्रश्न दिया होगा तब तक शायद वो विषय नहीं मैं ले पाया हूँ। बाद में इसका उत्तर तो हो ही गया है कि नई समीक्षा और आलोचना के साथ अभी बिल्कुल एकात्म हो चुका है। आज की नई समीक्षा पाठक की अपनी मन स्थिति के साथ लेखक की भी एक रूपता है। आज के लेखक को जिसको आप पढ़ रहे हैं वो आप ही के समाज का है, और आज की समीक्षा प्रौद्योगिकीय समीक्षा है। इसलिए मेरा मानना यह है कि नई समीक्षा का उद्देश्य सत्य के और लेखक के और ज्यादा नजदीक जाना है। जी अगला।
जी सर, जी सर। आ, एक प्रश्न मुझे बहुत अच्छा लगा, प्रभास जी ने पूछा, वो लिखते हैं कि आजकल हम देखते हैं कि सोशल मीडिया पर लोग अपने अपने रचना लिख रहे हैं, वहां लोग अपनी प्रतिक्रिया लिख रहे हैं, क्या हम उन प्रतिक्रियाओं को आलोचना समझ सकते हैं सर?
हम्म। आप इसको मेरे दो उदाहरणों से समझिए कि पहले तो आप ये देखिए कि जो आप फेसबुक की रचनाओं की एक्शन में लाइक डिसलाइक या जो एक लाइन या दो लाइन है, आ, वो निश्चित ही प्रतिक्रिया है, आलोचना नहीं है। आलोचना एक शास्त्रीय चीज है, एक क्लासिकल चीज है। आलोचना एक विधा है।
आलोचना का आधुनिक कालखंड में शाब्दिक अर्थ हो गया निंदा, बुराई। उसने उसकी आलोचना की। जबकि जब आप हिंदी साहित्य के विद्यार्थी हैं तो आलोचना का अर्थ बुराई नहीं है। आलोचना का अर्थ है कुछ मानकों पर उसकी समीक्षा करना, उसकी कसौटी पर कसना। तो आप फेसबुक के या व्हाट्सएप के ग्रुपों के कमेंट्स को आलोचना मत समझिए, वह सिर्फ़ कमेंट है, वो सिर्फ़ प्रतिक्रिया है, वो सिर्फ़ टिप्पणी है, वो आलोचना नहीं है। जी, आगे।
जी सर एक प्रश्न, अंतिम प्रश्न आपके समक्ष रखता हूँ, प्रभास जी पूछते हैं कि संपादकीय और आलोचना में क्या फ़र्क है?
हाँ, ये बहुत अच्छा सवाल है, मैंने ये पूछा, देखा था, पढ़ा था बीच में। संपादकीय और आलोचना में बहुत बड़ा अंतर न होते हुए भी अंतर है। अंतर क्या नहीं है? अगर संपादक किसी विषय की निरपेक्ष मीमांसा कर रहा है और उस मीमांसा में उस विषय के समस्त पक्षों पर अपनी निरपेक्ष पूर्वाग्रह रहित राय दे रहा है तो वह आलोचना है, मीमांसा है, विवेचना है। लेकिन जहाँ संपादक किसी राजनीतिक पार्टी का है, किसी प्रकाशन के घराने का है, वो अखबार किसी एक आदमी का है, तो और उस उस पार्टी को उस किसी एक पार्टी विशेष से विशेष लगाव है, तो वहाँ उसमें संपादक एक नौकरी कर रहा है, तो निश्चित रूप से वो संपादक तो वही लिखेगा ना जो उसके आ, समूह के हित मालिक चाहते हैं। तो संपादकीय लिखना एक टिप्पणी है, लेकिन वह अधिकांशतः पूर्वाग्रह से मुक्त नहीं हो सकती। जैसे अभी एक घटना हुई है, उस घटना का अखबार में संपादकीय जाएगा, तो अगर वो इसको मोटे तौर पे ऐसे समझिए कि अगर जैसे अभी आप पलायन हो रहा था मजदूरों का, तो मजदूरों का पलायन जहाँ हो रहा था उसके ऊपर उत्तर प्रदेश में क्योंकि एक पार्टी की सरकार है, तो वहाँ के लोगों के बारे में लिखा जा रहा था कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने हमारे प्रदेश के मजदूरों के लिए बड़ी अच्छी व्यवस्थाएँ की हैं और उनको अपने घरों तक पहुँचाने के लिए बसें लगाई जा रही हैं, उदाहरणार्थ।
लेकिन उसी से थोड़ा सा आगे आप जाएँ, दिल्ली के उस तरफ़ जाएँ जहाँ के उस पार्टी की सरकार नहीं है, अरे हाय तोबा मच गया है, लोग भूखों तड़प रहे हैं, सड़कों पे बिलख रहे हैं, मर रहे हैं, भूखे हैं, प्यासे हैं और कुछ नहीं है। वहाँ के अखबार ये संपादकीय लिख रहे थे। तो संपादकीय पूरी तरह से पूर्वाग्रह ग्रसित हो सकता है, उससे आप बहुत शुद्धता की आशा ना करें। आज गणेश शंकर विद्यार्थी जैसे संपादक हमारे बीच में नहीं है जिनसे कि आप किसी सत्य की आशा करेंगे। हाँ, आपको आपको मेरी सलाह अवश्य है कि यदि आपको सत्य जानना है तब आप कम से कम दस संपादकीय ज़रूर पढ़िए, और दस संपादकीय के बाद जो ग्यारहवां सत्य आपको समझ में आएगा वही सत्य है। उदाहरण के लिए सामान्य भाषा में मैं आपको बताऊँ, जैसे कि आपको अगर सत्य जानना है तो आप आर भारत पर अर्णब गोस्वामी का भी चैनल सुनिए और एनडीटीवी पर रवीश कुमार को भी सुनिए और इंडिया टीवी पर रजत शर्मा को भी सुनिए और सुधीर सुधीर चौधरी को भी सुनिए, और इन सबको सुनने के बाद फिर आप प्रीति नंदी को भी सुनिए, ठीक है ना। और इन सबको सुनने के बाद अपना सत्य निकाल लीजिए, आपको सत्य मिल जाएगा।
सर बहुत बहुत बेहतरीन व्याख्या आपने।
सबके सबके अपने अपने सत्य हैं, सबको लड़ने पड़े यहाँ अपने अपने युद्ध, चाहे राजा राम हो चाहे गौतम बुद्ध। तो अपना सत्य आप खोज लीजिए। यही बुद्ध पूर्णिमा का आपको संदेश के साथ प्रणाम।
जी सर सर मैं अंतिम एक प्रश्न रख रहा हूँ, इसके तरह मैं कुछ प्रश्न नहीं लूँगा, मैं अंतिम प्रश्न एक रख रहा हूँ क्योंकि देर भी हो रही है। एक विद्यार्थी के तौर पर एक प्रश्न एक विद्यार्थी ने पूछा है कि उन्होंने पूछा है पूछा है मैं शॉर्ट में वाक्य समझ सकता हूँ कि परीक्षा में कई बार होता है ना, दो ऑप्शन आते हैं कि इसका समीक्षा लिखिए, इसकी आलोचना कीजिए, तो उसमें कंफ्यूज है कि समीक्षा किस तरह से की जाए, आलोचना किस तरह से।
हाँ देखिए, समीक्षा करने में आपको उसके परिणाम पर आना है कि जो रचना आपने पढ़ी है उसकी समीक्षा आप पाठक के नाते, भुक्त भोगी के नाते, आपका अपना अनुभव, आपकी अनुभूति, ये समीक्षा में आती है। आलोचना एक शास्त्रीय काम है, एक सैद्धांतिक उसकी कसौटियाँ हैं, उसकी भाषा शैली, उसका वाक्य विन्यास, उसका धरातल, मनो, ये जो मैंने आपको इतनी सारी मनो मनोवैज्ञानिक से लेके प्रगतिवाद से लेके जितनी आलोचना की पद्धति बताई, ये उसकी कसौटियाँ हैं कि वो किस किस खांचे में फिट होती है।
तो आलोचना समीक्षा में थोड़ा सा अंतर है। समीक्षा छोटी होती है, आलोचना में आपके पास अवसर होता है कि आप बिंदुवार उन बिंदुओं के आधार पर उस रचना की समीक्षा आलोचना कर सकें कि वो कहाँ फिट हो रही है, कौन सा वाद फॉलो हो रहा है, किस साहित्यकार के नजदीक है, कौन से वाद के साथ कौन सी चीज उसमें ली गई है, समस्या परक है, समाधान मूलक है, उस तरह की चीजें, कौन सी ग्राह्यता है, कौन सा आग्रह है रचनाकार का। आलोचना में आपका निर्णय नहीं होता है, समीक्षा में आप अपना निर्णय दे सकते हैं।
जी सर सर इसी के साथ सर जितने प्रश्न थे वो समाप्त होते हैं सर।
ऐसा ऐसा समझ सकते हैं जैसे कौन है आपके जो, अगर ये कोई मित्र हैं तो उनके लिए ऐसा हो सकता है कि समीक्षा करती है कि आप अपनी शादी में हैं और आप दुल्हन को घर ला सकते हैं, और आलोचना में आप किसी की बारात में आप खाना पीना खा के लौटे आइए और चर्चा करिए कि भोजन कैसा था, सजावट कैसी थी।
जी। जी सर। जी सर बहुत बहुत सर धन्यवाद सर आपका। आ, पुनः एक बार सर आपको गुरु पूर्णिमा की तहे दिल से बहुत बहुत बधाई सर। आ, आप सर स्वस्थ रहें सफल रहें यही कामना सर ईश्वर से आपके लिए सर।
चलिए,
आ, सर ये कक्षा ये समाप्त होती है आप चाहें तो सर अपनी ओर से इस कॉल को एंड कर सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सभी को, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत प्रणाम। भगवान आप सबको स्वस्थ, सुंदर, सुखी रखे, सबको बहुत अच्छे नंबर लाए, बहुत अच्छे आपके मार्क्स आए, बहुत अच्छा आपका कैरियर बने, मेरी शुभकामनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।
जी सर बहुत बहुत धन्यवाद। प्रिय विद्यार्थियों बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का भी इस ऑनलाइन कक्षा में जुड़ने हेतु। चूंकि बहुत देर हो रहा है इसके लिए मैं तहे दिल से आपके लिए माफी मांगता हूँ क्योंकि थोड़ी देर हुई, विलंब हुई, क्योंकि विषय अपने आप में थोड़ा सा बड़ा था, इस वजह से देरी हुई। और बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को गुरु पूर्णिमा की पुनः आप सभी को एक बार बधाई। आप लोगों के चैट बॉक्स में अमित त्रिपाठी सर ने एक फॉर्म भेज, भर, भेजा है, उसे भर दीजिएगा कृपा करके, लिंक पे जाके फीडबैक फॉर्म है, ताकि आपके राय विचार हमें मिलते रहे और उसके आधार पर हम अपनी इस कक्षा को, ऑनलाइन कक्षा को किस तरह और बेहतर बना सकते हैं, यदि आपके विचार आए तो हमें सुविधा होती है देखने में। तो इसी के साथ आप सबों का पुनः एक बार बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे आज के टेक्निकल टीम में है अमित त्रिपाठी सर, उनका मैं तहे दिल से धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ। आपसे विद्यार्थियों का धन्यवाद। अभी आप लोगों को जैसा पता है थोड़ा सा कोरोना महामारी का दौर है, बहुत तेजी से बढ़ रहा है, तो इसमें घर से बाहर ना निकले, अपनी सुरक्षा करें, अपनों का ध्यान रखें और घर में रह करके पढ़े, खूब पढ़े, साहित्य का आनंद ले और दिन प्रतिदिन क्लासेस वगैरह तो होती है लगातार, आइए क्लासेस से जुड़िए, सुनिए। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को पुनः एक बार।